बोलिए श्री Prannath प्यार, श्री Satguru महाराज, श्री ज्यावर धाम, स्वामी श्री लालदासी माँ, तीनों पुरी धाम, समस्त सुंदर प्रणाम। सुंदर कदमों लाग करू सेजदा, पकड़ के दो पाया, हुक्म करत है मासुक, बीच आशिक के दिल आ। प्राणदास सुंदर साथ जी, आज हम भागवत श्रवण एवं दर्शन। अब कहो श्री देवचंद्र जी की, जो बात मूल बुजरक, जो महेर शयन पर करी सुभान लू हक, करी सुभान लू हक। बोलिए श्री Prannath प्राणाधार आत्म संबंधी धाम धनी के लाडले एवं प्यारे सुंदर साथ जी, कल के प्रसंग में हमने भुजनगर में अक्षरातीत पार ब्रह्म मूल स्वरूप के आवेश शक्ति का ब्रज बिहारी के रूप में श्री कृष्ण के तन में जो अक्षरातीत की आवेश लीला हुई थी ब्रज लीला में, वही दर्शन भी हमने किया। दूसरा दर्शन कितने साल की उम्र में किया सुंदर साजी? छब्बीस, छब्बीस साल की उम्र में किया ने। आज तीसरा दर्शन भी होगा सुंदर साजी। उस प्रसंग की ओर हम जा रहे। उसके बाद भुजनगर की घटनाक्रम के बाद हम नवानगर नौतनपुरी भी पहुंच गए और वहां का जो प्रसंग हमें अंतिम में लिया, कहा कांजीभट्ट श्याम जी मंदिर में, श्याम जी के देवल में कांजीभट्ट कथा करते थे, वहां श्री देवचंद्र जी जाकर सुनने लगे और सुनते सुनते सुंदर साथ जी चौदह साल पूरे होने वाले हैं। कितने साल? चौदह साल। तो यहाँ अंतिम में हमने कल के प्रसंग में ग्यारस एकादशी के बारे में हमने बहुत विस्तार से सुना कि जो लोग एकादशी का जो व्रत रहते हैं उस दिन वो उपवास भी करते हैं, तो किसको व्रत कहते हैं और किसको उपवास करते कहते हैं, तो दोनों बातों को हमने स्पष्ट रूप से समझा। और उपवास पूरा दिन हम भूखे रहे उसको उपवास बोलते हैं, और व्रत किसको कहते हैं? जिस दिन जिस आराध्य और इष्ट देव का हम ध्यान की प्रक्रिया में उसका स्मरण मनन चिंतन जो भी हम करें उसको बोलते हैं सुंदर सा जी व्रत। और व्रत से ही दीक्षा प्राप्त की जाती है। तो कल हमने एकादशी के माध्यम से, उस प्रसंग के माध्यम से हमने अंतिम में सुना कि एकादशी रहने के बाद मैंने यह भी बोला कि उसकी अंतिम उपलब्धि क्या है, उसकी अंतिम उपलब्धि क्या है, वो संसार के जीव उसकी ओर ध्यान देते नहीं है कि एकादशी रहने के बाद क्या फल प्राप्त होता है, क्या पुण्य मिलता है, किस लोक की प्राप्ति होती है। तो यह भी हमने कल विस्तार से सुना कि एकादशी का महत्व भागवत के नौवें स्कंद में चौथे अध्याय में बताया अम्बरीश राजा की कथा के माध्यम से। दुर्वासा मुनि का प्रसंग भी हमने कल देखा अंतिम में। तो सुंदर साजी एकादशी जो रहेंगे हम, तो एकादशी रहने के बाद संसार के तमाम जीवों को भागवत में भी बता दिया कि स्वर्ग तक का लोक प्राप्त होता है। और वहां जाने के बाद भागवत में भी बताया दसवें स्कंद के चौथे अध्याय में कि उसके बाद तो क्या होता है, महाप्रलय में स्वर्ग का तो नाश हो जाता, महाप्रलय नहीं, नैमित्तिक प्रलय में स्वर्ग तक का नाश हो जाता है। नित्य प्रलय तो रोज ही होते हैं। आज मान लो अनंत जीवों के जन्म हुए होंगे और शाम तक अनंत जीवों देह छोड़ेंगे ना आज इस सृष्टि में, तो ऐसे नित्य प्रलय रोज ही होते हैं। नैमित्तिक प्रलय स्वर्ग तक का सब नाश हो जाता है। तो अग्यारस का महत्व ये बताया, स्वयं एकादशी ने अपने मुख से वर्णन किया ना, कल हमने देखा नारद पंचरात्र के नाम के शास्त्र में बताया कि एकादशी ने बोला कि मेरी एकादशी है जीव तुम रहते हैं, तो मैं एकादशी, मैं एकादशी, आप जो करोड़ों एकादशी का व्रत कर लो या उपवास कर लो, लेकिन पार ब्रह्म के प्रसाद के एक कण के बराबर उसका कोई तुल्य नहीं है। और आप एकादशी का व्रत करके भी स्वर्ग का साधन प्राप्त करते हो। तो अखंड की मुक्ति का जो सुख और आनंद का जो ब्रज और रास की लीला का वर्णन किया गया है वो तो कहाँ दिया गया है? दसवें स्कंद में भागवत में दिया गया है। तो वो छोड़कर आप स्वर्ग का साधन क्यों करते हो, उसकी प्राप्ति के लिए क्यों आप व्रत उपवास करते हो? तो अंतिम में हमने यह देखा सुंदर सा जी। आज आगे जाएंगे हम।
भागवत श्रवण करते करते अभी मैंने बात छोड़ी के चौदह साल बीत गए। कितने साल बीत गए? अभी प्रारंभिक अवस्था है देवचंद्र जी की, अभी ये वाणी उतरी नहीं है, अभी तीसरा दर्शन भी हुआ नहीं, अभी आगे होगा। तीसरे दर्शन के बाद वो भागवत सुनने के लिए नहीं जाएंगे सुंदर शाह जी, क्योंकि उससे परे का ज्ञान आ जाएगा ना इस संसार में। मैंने तीसरे या चौथे दिन बताया था कि भागवत से जीव की मुक्ति होती थी, अब तक पक्का भागवत से होती थी, वो भी वैकुंठ तक की होती थी सुंदर साथ जी। उससे परे दसवें स्कंद में जो वर्णन किया गया व्रजरास का, जो वो बातों को वो गहराई से जानता था, तो अखंड तत्व गौलोक की जो हद से परे बेहद है उसकी भी मुक्ति होती थी। लेकिन जो एक भागवत को पढ़ के सिर्फ वैकुंठ तक और वैकुंठ वाले विष्णु के चौबीस अवतार को जो जानते हैं, तो चौबीस अवतारों में बाईस अवतार का सुखदेव मुनि ने वर्णन किया भागवत में, तेईसवें और चौबीसवें अवतार का वर्णन भागवत में सुखदेव मुनि ने किया नहीं। जो बुद्ध अवतार और कल्कि अवतार कौन है, क्योंकि सुखदेव कहाँ तक पहुंचे सुंदर साथ जी, कहाँ तक पहुंचे Prannath जी ने वाणी में बताया, क्योंकि यह वाणी हद ब्रह्मांड से परे बेहद और बेहद से भी परे दिव्य परम धाम से वाणी आई ने। ये वाणी कहाँ से उतरी, मैं सब सब आत्माओं को प्रबोध कर रही हूँ सुंदर साथ जी। ये वाणी हद से परे बेहद और बेहद से परे दिव्य परम धाम से पारब्रह्म परमात्मा के आवेश स्वरूप से अवतरित ये वाणी है। आज ये वाणी का अवतरण होगा, जब प्रसंग में आएंगे तभी मैं विस्तार से समझाऊंगी। तो सुखदेव मुनि तो बेहद तक पहुंचे थे, सुंदर साथ जी तो दसवें स्कंद में अखंड ब्रज और रासलीला का वर्णन किया, लेकिन उसकी गहराई का जो मायना है, उसका जो गुज रहस्य है, वो किससे खुलेगा? ये वाणी से खुलेगा। तो सुखदेव मुनि बाईसवां अवतार तक वर्णन कर, कर सके, तेईसवां बुद्ध और चौबीसवां कल्कि स्वरूप का वर्णन वो नहीं कर सके, क्योंकि ये आए उस टाइम पे देवचंद्र जी आए नहीं थे ने। देवचंद्र जी बुद्ध स्वरूप थे ने सुंदर साथ जी, और मिहिराज Prannath जी कौन थे? कल्कि स्वरूप। तो दोनों अंतिम में तो पांचवें दिन में ही लीला कर रहे हैं ना, निष्कलंक बुद्ध स्वरूप। तो कल्कि और बुद्ध इस अवतार के बारे में संसार के सभी जीव अलग अलग सभी सभी मत पंथों में खोज रहे कि बुद्ध स्वरूप कौन है और कल्कि स्वरूप कौन है। आज बहुत लोगों का संशय है अंदर कि भाई कल्कि स्वरूप और बुद्ध स्वरूप इस संसार में आए नहीं है, अभी आएगा, अभी आएगा और राह दिख रहे हैं। ऐसे मुस्लिम समाज में, इस्लामिक जगत में भी आज ये लोग भी राह देख रहे हैं कि लैलतुल कद्र की जो तीसरी रात्रि है, वो कद्र की बहुत लंबी रात्रि है, वो रात्रि बहुत लंबी है, वो रात्रि में क्या क्या लीला होगी, उस रात्रि की अंतिम लीला बहुत लंबी है, वो दिन की वो भी राह दिख रहे हैं। उसको पता ही नहीं कि अंतिम में छह दिन की लीला में छठे दिन की मोमिनों की लीला भी प्रारंभ हो गई। वो कुरान में इशारे बताए थे, सिर्फ संकेत में दिए थे, जो बात दी थी तो वो लोग समझ नहीं पाए। इसलिए Prannath जी ने वाणी में रखा कि कुंवारी रही फुरकान। क्या बोला? कुंवारी रही फुरकान। कुंवारी मतलब जो लड़की शादी नहीं करती तो उसको क्या बोलते हैं? तब तक कुंवारी बोलते ने। तो कुरान तो सोलह सौ साल पहले ही आ गए, क्योंकि कुंवारा क्यों कहा, क्यों कहा कुंवारी? ऐसे तो बहुत काजी, मुल्ला, इमाम, बहुत लोगों ने, उसका खलीफाओं ने, बहुत लोगों ने पढ़ लिया कुरान को, लेकिन राज्जी ने, Prannath जी ने बताया कि अछूत प्याला रहा, वो छू नहीं सके। ऐसे छूना नहीं कि कुरान को टच करना, अटकना, ऐसा नहीं। खोला तो सही, पढ़ा भी तीस सिपारे में कुरान को, लेकिन उसका मायना खुला नहीं पाई। ये मैं प्रमाण दे रही हूँ कि वाणी नहीं आई थी नहीं संसार में, पांचवा Veda नहीं आया था, क्योंकि चाबी नहीं आती तो ताला कैसे खुले? ताला खोलने की कल भी किसी को नहीं मिली। कल मतलब जो चाबी लगाने की जगह होती ना, उसको कल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? तो कल कहाँ है वो भी अभी तक अलग-अलग शास्त्रों में साक्षी आई, लेकिन कल का भी पता नहीं लगा, तो चाबी नहीं आई, तो चाबी के बिना ताला कैसे खुले? तो इस बारे में आज हम आगे जाएंगे। वाणी का भी अवतरण सुंदर साजी होगा। तो यहाँ मैंने बात आधी रखी कि सुखदेव मुनि ने अखंड ब्रजरास में वर्णन तो किया, लेकिन सुंदर साथ जी जो चौबीस अवतार का वर्णन है उसमें बाईस अवतार का ही किया, तेईसवां और चौबीसवां, क्योंकि इस संसार में आए ही नहीं थी और वो कहाँ से आने वाले थे और सुखदेव मुनि की पहुंच कहाँ तक थी। समझ गए मेरी बात? समझ में आ रही है? सुखदेव मुनि बेहद तक पहुंचे थे और वो स्वरूप कहाँ से आने वाले थे? तेईसवां और चौबीसवां, उससे परे दिव्य परम धाम से आने वाले थे। तो सुखदेव मुनि कैसे लिख सकते हैं? समझ गए? मैं बताऊं, मान लो कि वैकुंठ से आने वाला सुखदेव लिख देते, क्योंकि उसके नीचे से आया ना वो अवतार, कहाँ से आया? हद ब्रह्मांड से आया, तो वो तो लिख सकते, लेकिन बेहद से आने वाला जो महापुरुष है वो उससे परे से आने वाला स्वरूप को कैसे लिख सकते? तो उसके बारे में वो लिख नहीं सके। वो ये भी साक्षी शास्त्रों में दी गई थी कि खुद परमात्मा, खुद पूर्ण ब्रह्म, Prannath, अक्षरातीत, निष्कलंक बुद्ध स्वरूप। और कथित परंपरा में कहा गया कि खुद इमाम मेहंदी आखरुल इमाम मेहंदी साहिबुत जमा आएंगे और वही वो मायना खोलेंगे। खुदा ताला, अल्लाह ताला स्वयं अपने मुख से वो वर्णन करेंगे अपना घर का, अपने धाम का, ये अपने स्वरूप का, लीला का, तो कौन कर सकता उसके बिना। ये भी तक में आएगा तभी मैं आगे आगे बताते जाऊंगी। तो सुंदर साथ जी यहाँ भागवत श्रवण और दर्शन की बात बताई। अब हमने चौपाई देखी, अब कहो श्री देवचंद्र जी की बात जो मूल बजरक जो महर शयन पर करी शुभान लू हक। यहाँ सुंदर साथ जी देवचंद्र जी तीसरी दर्शन की ओर हम जा रहे हैं ना, तीसरे दर्शन की ओर जा रहे। देश यहाँ बताया कि देवचंद्र जी को तीसरा दर्शन होगा तभी अंतरात्मा की पूर्ण पहचान होगी, तभी अंतरात्मा को पूर्ण पहचान होगी। कैसे होगी अब अंदर से सुंदर साथ जी? कि मेरी आत्मा का वास्तविक जो प्रियतम है, असल में मेरा मेरा धाम धनी आत्मा का जो Prannath है, पूर्ण ब्रह्म अक्षरातीत है, वो कौन है, वो कब होगी पहचान? श्याम जी के मंदिर में जब दर्शन हो गए तो यहाँ बताया कि प्रियतम प्राण नाथ उसका दर्शन होगा। और हम जो सब शयन में बैठी है, हम सब जो आत्माएं बैठी है, हमारे ब्रह्मात्माएं पर भी धाम धनी की अपार कृपा बरसेगी। क्योंकि क्यों बरसेगी कि अब तक विक्रम संवत 1678 तक, विक्रम संवत 1678 तक शुक्ल पक्ष आसो महीने में शुक्ल पक्ष में रविवार था। सुंदर साथ जी उस दिन रविवार था, उस दिन तक इस ब्रह्मांड में अक्षरातीत पारब्रह्म कभी भी आए नहीं थे, नहीं आए थे ने। तो किस पर यह मेहर बरसेगी? संसार के तमाम जीवों पर तो बरसेगी ही बरसेगी, लेकिन पहले हमारे पर, हम भी आए ने उसके साथ आए, लेकिन पता नहीं था, पहचान हुई नहीं थी सुंदर साथ जी। तो धामधनी तीसरा दर्शन अभी देंगे और उस दर्शन में बताया कि वो बहुत महत्वपूर्ण घटना है सुंदर साथ जी। और आगे के प्रसंग में बताया कि 14 साल निष्ठाबंध भागवत सुना और अंदर जो ब्रज रास की चर्चा भी वहाँ हरिदास जी के भी वहाँ सुनते थे, कांजी भट्ट के वहाँ सुनते आ रहे हैं, तो उसका सारभूत अंश उसने ग्रहण भी किया। और उसके बाद चौदह साल पूरा हुआ। चौदह साल के बाद अंदर पार ब्रह्म अक्षरातीत ने देवचंद्र जी के सामने आकर सुंदर शाह जी जो दर्शन देंगे, वो दर्शन हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण घटना है सुंदर शाह जी। और उसके आगे गांगजी भाई के घर में हमारी जागणी यात्रा की या जागणी अभियान की नींव भी रखेंगे, क्योंकि प्रथम सुंदर साथ कौन बनेंगे? गांगजी भाई। Nijanand संप्रदाय के प्रथम सुंदर साथ गांगजी भाई बनेंगे सुंदर शाह जी। तो इस ब्रह्मांड में अक्षरातीत पार ब्रह्म का आगमन, उसका चरण कमल यहाँ पड़ेंगे। ऐसे तो दो बार पड़ा, कहाँ कहाँ? मोहम्मद के रूप में सिपाही वेश में यहाँ आए, पर एक बार तो ध्यान में गए ने, तभी यहाँ चरण कमल नहीं पड़े थे। और तीसरी बार स्वयं ध्यान में दर्शन सुंदर शाह जी देंगे और जो बातें होगी वो हम आगे जानेंगे। लेकिन राज जी ने यहाँ बताया कि जब पारब्रह्म परमात्मा की ओर हम भी आगे बढ़ेंगे। सुंदर शाह जी, ये देवचंद्र जी का सिर्फ प्रसंग नहीं है, मैं रोज आपको हर एक घटनाक्रम में, हर एक प्रसंग में आपको समझाती हूँ कि सुंदर शाह जी, ये कोई देवचंद्र जी का प्रसंग नहीं, ये कोई हरिदास जी का प्रसंग नहीं, ये कोई श्रीमंत चौधरी का प्रसंग नहीं। कल हमने भी विस्तार से सुना ना, श्रीमंत चौधरी कौन है? हम सब है, हम भी दूसरे का छिद्र निकालते हैं। तो आज हम यह देखेंगे कि हम अक्षरातीत की ओर, धामधनी के चरण कमल की ओर हम जब आगे बढ़ेंगे, मूल मिलावे की ओर, परम धाम की ओर आगे बढ़ेंगे, तो माया तो अपना रूप लेगी ही लेगी। तो यहाँ देवचंद्र जी, ऐसा ना, आज आप कितने दिन, ग्यारह दिन हुए ने, अभी मैंने बात रखी, तो ग्यारह दिन से कई लोगों को मजा नहीं आता होगा। वो लोग बोलते हैं लोग भक्त लोग हो गए, रोज ही इस पंडाल में क्या कर रहे हैं, रोज कोई भगवान की चर्चा या परमात्मा की चर्चा, ऐसे भक्त निकल पड़े हैं, ऐसा बात करेंगे ना संसार के जीव जो कर्मकांडी हो गए और अंदर से परमात्मा के प्रति रुचि नहीं होगी, तो ऐसे लोग भी हो गए इस संसार में। तो यहाँ भी माया दज्जाल का रूप सुंदर शाह जी ले रही। पहले हम दज्जाल का शब्द पहली बार आएगा यहाँ, पहली बार आया, अभी इतने प्रकरण चले गए, पहली बार यह दज्जाल का प्रसंग आया। दज्जाल क्या? दज्जाल कोई रूप लेकर नहीं आएगा सुंदर शाह जी। पहले तो मैं दज्जाल की व्याख्या करूंगी। दज्जाल का ऐसे ज्योत्सना बेन या मंजू बेन या शारदा बेन इस नाम धारण कर कोई रूप लेकर नहीं आएगा दज्जाल। दज्जाल क्या है बताओ, मैं एक एकाग्रता से सुनता सुंदर साथ जी। हमारे अंदर जो एक अज्ञानता रूपी एक राक्षस बैठा है ना, जो हमको परमात्मा के चरणों की ओर जाने नहीं देता, माया की ओर बार बार खींच रहा है, माया की ओर बार बार खींच रहा है, उसको बोलते हैं दज्जाल। क्या बोलते हैं? तो अज्ञानता रूपी राक्षस, पहले राक्षस को हम कैसे रूप में समझते थे? ऊपर कोई सींग होते होते ना, ऐसे भयंकर रूप होते। मैंने कल बताया था ना, रोबीला चेहरा ने, ऐसा ऐसा कोई राक्षस नहीं। हमारे अंदर जो हमारा दुश्मन गुणंग इंद्रिया, कौन? मन और गुणंग इंद्रिया। राज जी ने वाणी में बताया, Prannath जी ने, सुंदर सा जी प्रकाश हिंदुस्तानी में, कि पहले दुश्मन तो तुम्हारे अंदर बैठे, पहले उसको दूर करो। बाहर के दुश्मन तो आने में देर लगेगी, पहले हमारे अंदर जो दुश्मन बैठे हैं ना, यहाँ बैठे बैठे कितने लोगों को हम मार देते, कितने लोगों के प्रति हम घृणा कर देते, कितने लोगों के प्रति हम बैठे तो यहाँ है, लेकिन आज कोई ने दस बजे आपको कुछ बोल दिया तो यहाँ बैठे बैठे हम मार देते ना उसको। हमारे मन में विचार उठते, तो अज्ञानता रूपी दज्जाल उठा और उसके बारे में ऐसे सोच लिया और वहां तक के विचार भी चला गया और आप गुनेगार भी बन गए। मारने के लिए कोई अस्त्र शस्त्र हाथ में लेने नहीं पड़ते। हमारे अंदर जो इंद्रियों के राजा मन है, उसके बारे में मैंने एक दिन बहुत विस्तार से बात ली थी कि गुण अंग इंद्रिया जो हमारी है सुंदर साथ जी, उसमें मन जो राजा है, मन इधर उधर पूरा दिन भटकाता रहता है, एक पल वो स्थिर रहता नहीं है। तो यहाँ बताया कि वो मन के बारे में जो बताया कि अंदर मन कितनी कल्पनाएं उठा करता है और अंदर कितना संकल्प पैदा होता है, इसलिए बोला कि कामस्य बीज संकल्प संकल्प देव जायते। कि पहले यह खोजो आप कि आपके अंदर जो विचार उत्पन्न होते होते हैं, कामना उत्पन्न होते हैं, वासनाएं उत्पन्न होती है, उसका बीज क्या है? कामस्य बीज संकल्प। तो तुम्हारे अंदर संकल्प कहाँ से उठते हैं? तो क्या संकल्प मन से उठते हैं। तो पहले मन की ओर देखो। मैंने एक दिन बात रखी थी ने सूरदास की, कि सूरदास ने आंख फोड़ दी, आंख का कोई दोष नहीं था, दोष मन का था। समझ गए मेरी बात? तो आप मन, मन कहाँ भटक रहा है, तो मन को कंट्रोल कीजिए सुंदर साथ जी। ऐसे हमारे अंदर का जो गुण अंग इंद्रिया है, पहले तो ये हमारे दुश्मन है, बाहर के दुश्मन तो बहुत देर लगेगी आने में, लेकिन अंदर का दुश्मन है उसको सुंदर साथ जी उसको देखो और उसके अपने अधीन करे, अपने, अपने बस में करो सुंदर साथ जी। तो यहाँ देवचंद्र जी को बुखार आने लगा। क्या आने लगा?
तीव्र जहर आने लगा। जहर सुला क्या आने लगा? बुखार आने लगा। ऐसे दो लंघन, तीन लंघन, ऐसे करते करते सुंदर साजी बारह दिन बीत गए। कितने दिन बीत गए? बारह दिन बीत गए। तब तक को कुछ खाते भी नहीं है, जलपान भी नहीं कर सकते हैं, कुछ आहार भी नहीं ले सकते हैं। तो अंदर का शरीर ऐसे सूखने लगा, फीका होने लगा, सफेद होने लगा सुंदर साथ जी। और एक वैद्य को भी बुलाया। वैद्य को बोला कि भाई देवचंद्र जी को बुखार आने लगा है, उसको कोई दवाई या औषध दे दो। वैद्य भी आया, सुंदर साथ जी उसने बुखार की दवाई भी दे दी, लेकिन देवचंद्र जी को ऐसे बोला कि उसके माता पिता को भी बोला कि उसकी देखभाल करना, क्योंकि जो ज़्यादा बुखार आ जाएगा तो सन्निपात जैसा रोग भी हो जाता है, क्योंकि इससे रोग ज़्यादा बढ़ जाता है, बुखार भी ज़्यादा बढ़ जाता है और जो व्यक्ति होता है वो बढ़ बढ़ने लगता है। तो जो दिमाग में ताव, जो बुखार होता है वो ज़्यादा चढ़ जाता है। तो उसको बोला कि ज़्यादा देखभाल करनी और बा, बाहर की जो वायु होती है पवन से उसको बचा के रखना है। तो वहाँ माता जी खड़ी थी, कौन? कुंवर बाई। उसने बोला कि देवचंद्र जी किसी का सुनने वाले नहीं है, ये तो अभी ही सुनने के लिए जाएगा। सुंदर साथ जी देवचंद्र जी भी सुन रहे, तो वैद्य ने दवा भी पीछे वापस ले ली। फिर मतु मेहता ने बोला कि नहीं, हम देखभाल करेंगे, क्यों ऐसी दवा औषध वापस ले रहे हो? तो फिर सुंदर साथ जी काढ़ा बना के पिलाया वैद्य ने, और देवचंद्र जी सुंदर साथ जी इसको उसको सुलह भी दिया। ये तो थोड़ी बाहर की बात है, बात यहाँ तक नहीं है सुंदर साथ जी, बात बहुत गहरी है। प्रसंग को हम पूरा करके फिर हम आगे बात गहराई में क्या उस पर हम जानेंगे सुंदर साथ जी। फिर सुलह दिया और बोला कि उसको बाहर जाने देना नहीं है। तो मतु मेहता ने बोला कि उसको दरवाजा बंद करके उसको बाहर भी नहीं निकलने देंगे हम, तो कैसे बाहर जाएगा? उसने दरवाजा बंद कर दिया। तो अंदर कैसी जिज्ञासा जगी है सुंदर साजी पार ब्रह्म अक्षरातीत के पास जाने की, कथा सुनने की, भागवत की चर्चा सुनने की, और उसके बिना वो रहते नहीं है। उसने क्या प्रण बनाया था? मैं जब आत्मा को आहार नहीं देता तब तक मैं जलपान नहीं करता, आहार भी नहीं करता, जल भी नहीं पीता, कुछ भी नहीं।
तो सुंदर शाह जी वो अपनी निष्ठा और जो दृढ़ता है वो टूटने नहीं देगा। हम क्या करते हैं, उस निष्ठा के बारे में मैं कल भी समझाया था कि हम निष्ठा बंद कर सकते नहीं है, हमारी दृढ़ता भी नहीं है। देखो अभी देवचंद्र जी को वाणी भी नहीं उतरी और तीसरा दर्शन भी हुआ नहीं है। कितनी दृढ़ता के साथ सुंदर शाह जी कितनी लगन के साथ वो चर्चा सुनने के लिए जा रहा है। तो जब दरवाजा बंद कर दिया तो अंदर भमरी ऐसे चक्कर खाकर नीचे गिर पड़े और ऐसी आवाज आई। तो माता जी ने ऐसे वचन बोल के जबरदस्ती से दरवाजा खुलाया और ऐसे मतु मेहता तो नहीं खोल रहे थे, लेकिन खुलाया और बोला कि जल्दी से। तभी तो देवचंद्र जी की आंखें भी ऐसे ऊंची चढ़ गई थी, बोल भी नहीं पा रहे थे, कुछ सुन भी नहीं पा रहे थे और दिखाई भी नहीं दे रहा था। सुंदर शाह जी उस टाइम पे क्या हुआ, तब कर सके तो क्या करे, उसके पास कोई रास्ता नहीं था। तो माता जी ऐसे पुकार करने लगी, ऐसे आवाज देने लगी। तब देवचंद्र जी सुनते, तभी बेभान बेहोश होकर पड़े थे सुंदर शाह जी। तभी उसने बोला मतु मेहता ने, हे देवचंद्र तुम चर्चा सुनने के लिए जाओ, भट्ट जी का बुलावा आया है। लेकिन सुंदर साथ जी यहाँ एक प्रसंग और भी घटित हुआ कि भाई जो देह राखे तो धर्म है और धर्म राखे तो देह है। यहाँ मैं बात जो मेरे को एक अंदर गहराई वाली बतानी थी, इसलिए मैंने प्रसंग को थोड़ा पीछे रखा कि तुम क्यों दरवाजा, हे मूर्खों में मरने का नहीं। तो यहाँ सुंदर शाह जी ये शब्द क्यों निकाले देवचंद्र जी ने, क्योंकि अंदर एक पराकाष्ठा हद सी हो गई थी। देखो अंदर को एक धामधनी की ओर, परमात्मा की खोज की ओर अंदर कितनी जिज्ञासा थी, कितनी लगन थी। तो पिताजी को किस शब्द में बोल दिया कि हे मूर्खो मैं मरने का नहीं, मेरा देखोगे आकार, मेरा देखोगे आकार, तुम जो मेरे को जाने नहीं देगे ने तो मेरा शरीर यहाँ रह जाएगा, लेकिन मेरी आत्मा कहाँ जाएगी, चर्चा सुनने के लिए जाएगी। तब उसने बोला मतु मेहता ने कि बेटा देह राखो तो धर्म रहेगा। तो देवचंद्र जी ने बोला कि भाई धर्म है तो देह है। क्या बोला? धर्म है तो देह है। शास्त्रों में भी ऐसी प्रकार बताया कि शरीरम माध्यम ख-, माध्यम खलु धर्म साधनम, कि जो शरीर रहेगा तो हम भक्ति कर सकेंगे। लेकिन यहाँ देवचंद्र की मति अलग है, उसके विचार, उसकी बुद्धि, उसकी सोच अलग है। उसने क्या बोला कि नहीं, मेरे को धर्म है तो सब कुछ है, इस संसार भी मेरे लिए धर्म है और ये देह भी मेरे लिए धर्म है। क्या बोला? ये देह भी मेरे लिए धर्म है और ये संसार भी मेरे लिए धर्म है। जो मेरा निष्ठा टूट जाएगी, मेरी चर्चा छूट जाएगी, तो मेरे लिए शरीर और संसार का कोई महत्व नहीं रहेगा। तो मेरे को हे मूर्खों दरवाजा क्यों बंद कर दिया? सुंदर सा जी, हमारे अंदर क्या इतनी अंदर से तड़प कभी भी जगी? और हम बीमार होते, ये देवचंद्र जी को ताव नहीं आया, बुखार नहीं आया, किसके लिए बोल रहे हैं? कई सुंदर साथ बोलते कि दीदी दो दिन बुखार आ गया या थोड़ी खांसी हो गई, जुकाम हो गया, तो हम कैसे आए, थोड़ा सिर दर्द हो रहा था, ऐसे बोलते ना हम परेशान हो जाते, क्या करें, बैठने के बाद भी चैन नहीं पड़ता। तो यहाँ देवचंद्र जी की बातों से क्या बताया, कितनी दृढ़ता, कितनी निष्ठा, और वहां परिवार के लोगों को भी क्या बता दिया, रे मूर्खों में मरने का नहीं मेरा देखोगे आकार। और यह भी बता दिया सुंदर साथ जी के धर्म रक्षति रक्षित, जो धर्म की हम रक्षा करेंगे तो धर्म हमारी रक्षा करेगा। लेकिन हमारी मत कैसी है सुंदर साथ जी, शरीर रहेगा तो हम चर्चा में जाएंगे, ऐसे हम जाएंगे नहीं। और देवचंद्र जी की विचार कैसे थे कि भाई धर्म है तो हमारा देह रहेगा, धर्म के बिना इस संसार में कुछ नहीं है। धर्म की व्याख्या मैंने बहुत विस्तार से समझा दी थी सुंदर सा जी थोड़े दिन पहले कि धर्म बाह्य कर्मकांड या आडंबर या वेशभूषा को धर्म कहते नहीं है। हम कई बार बोलते हैं ना हम Krishna-Pranami धर्म में है, नहीं, ये संप्रदाय है, ये मत है। मैंने बोला था ना, जैसे जितने भी मत चल रहे हैं, Hindu में सिर्फ एक हजार मत, ये सभी मत है, संप्रदाय है, धर्म नहीं है। धर्म तो सत्य है, धर्म तो अनादि है, धर्म तो अखंड है और धर्म सनातन है। सृष्टि नहीं थी तभी भी धर्म था, आज भी धर्म है। सृष्टि नहीं रहेगी ने तभी भी धर्म। धर्म तो व्यास मुनि ने बताया कि धर्म क्या है, तो उसने बताया कि भाई धर्म है ये कोई बाह्य आडंबर धारण करने की चीज नहीं है, वो कर्मकांड नहीं है, धर्म तो सत्य है। इसलिए तो व्यास मुनि ने बोला कि मैं दोनों भुजाएं ऊंची कर कर संसार को बता रहा हूं कि धर्म आज भी है, धर्म पहले भी था, ये सृष्टि नहीं रहेगी तब भी धर्म रहेगा। धर्म में कभी भी विकृतियां नहीं आती है, मत में संप्रदाय में विकृति आती है, मत नष्ट होता है, धर्म कभी भी नष्ट नहीं होता। धर्म एक वृक्ष है और जो मत संप्रदाय है उसकी शाखा है, टहनिया है, डालिया है। क्या है? डालिया है सुंदर साथ जी। और उसके पत्ते अलग अलग, जो आज अलग अलग मत संप्रदाय में अलग अलग विचार धारा है सुंदर साथ जी। तो हम आगे बढ़ेंगे। हम कहाँ पहुंचे?
रे मूर्खों में मरने का नहीं, मेरा देखोगे आकार, मैं मरने वाला नहीं हूं। तो सुंदर शाह जी हम भी घर से निकलते तो कई बार कोई कोई रूप दज्जाल का ले लेते ने। अभी भी सखिया ने बताया क्या करे, घर में भी कहीं कहीं कोई कारण खड़ा हो जाता तो हम नहीं आ पाते, और व्रत भी शुरू हो गया जन्माष्टमी का, ये श्रावण मास का, तो कोई दिवासा रहते हैं, कोई अभी पांचम रहेंगे, कोई और व्रत रहेंगे, तो कोई शिव जी के मंदिर में चले जाते, तो बोलते कि भाई हम रोज ही व्रत तो करते रहते उपवास, तो समय मिलता नहीं है। तो किसने रूप ले लिया? दज्जाल ने रूप ले लिया। दज्जाल कोई बाहर से आएगा, मान लो आप घर में आ, घर में से निकले और कोई विचार आ गए करे आज तो मेरे को वहां जाना था, थोड़ा कोई बैठने में उठामने में कहीं जाना था, तो आज मेरे को चर्चा में जाना, तो किसने रूप ले लिया दज्जाल का? जो पार ब्रह्म की चर्चा में, एक पूर्ण ब्रह्म अक्षरातीत की चर्चा में जाने के लिए कोई भी रोक सकता है, कोई भी बाधा करता है, वो सब दज्जाल के रूप है। ये सब धामधनी ने बताया कि ये सब दज्जाल के रूप है। और आगे भी सुंदर साजी बताया कि जब गिर कर पड़ गया, फिर मतु मेहता को कोई सूझ नहीं पड़ रही थी कि करे तो क्या करे। फिर बोला कि चलो देवचंद्र भट्ट जी का बुलावा आया है, चलो मैं वहां छोड़ूंगा आपको। तब देवचंद्र जी कुछ बोले नहीं, और अंगोछा छोटा सा कपड़ा लेकर क्या ब-, कहाँ बांधा? सिर पर दोनों कान ढककर और हाथ में लकड़ी लेकर वो चल पड़े। किसी के सामने बोला नहीं। तो हमको चर्चा सुनने के लिए साढ़े तीन बजे या तीन बजे घर से निकलते तो कैसे निकलना चाहिए? ये किसकी चर्चा है सुंदर साथ जी? किसी का सुनना नहीं चाहिए। जो हमको सुनना ही अक्ष-, अख-, अखंड की बातें, ये अक्षरातीत की बातें। तो मान लो धामधनी ने वाणी में बताया, मैं एक एक प्रसंग को वाणी के आधार पर बताऊंगी, अपनी बात जोड़ती नहीं हूं। धामधनी ने बताया कि मैं हाथी की तरह, वाणी में बताया है कि हाथी की तरह मदमस्त चाल से चलना। देखो हाथी जब चलते ना सुंदर साथ जी, तो हाथी को यहाँ एक पट्टे बांध देते, ऐसे क-, जो एक वो चलते ना तो ऐसे ऐसे हिलते रहते हैं। ऐसे जब घोड़े होते ना तो घोड़े के भी आसपास एक पट्टे बांध देते, कपड़े के एक छोटी सी पट्टी बांध देते, लंबे वाले कपड़े यहाँ तक ढक देते, क्योंकि वो इधर उधर नहीं देखते ना, तो इधर उधर कुत्ते भौंकते रहते ना, तो इसकी ओर उसकी ध्यान, किसकी बात कर रहे हैं, संसार की ओर देखना नहीं है। बस हमको एक आत्म की लगी है, बस धामधनी के प्रेम रस की उसका आनंद की जो हमारे अंदर एक लगन लगी है तो संसार की ओर नहीं देखना है। धामधनी ने बताया कि हम हाथी की तरह ऐसी मदमस्त चाल से चले, वो लोग क्या करेंगे हमारा? कुछ नहीं बिगाड़ने वाले, उसके पास कोई शक्ति नहीं है, उसके पास कोई बल नहीं है। सुंदर शाह जी, इधर उधर देखे तो एक्सीडेंट होगा ने, इधर उधर देखेंगे तो एक्सीडेंट होगा ने, सामने ही सीधे ही चले जाएंगे तो एक्सीडेंट होने वाला नहीं है। लेकिन हम इधर की मोड़ते देखने के लिए, इधर की ओर हमारा मुख मोड़ते तो एक्सीडेंट होने वाला। हमने इधर की ओर देखा तो पता लगा ना कि वो मना कर रहे हैं, क्यों देखा भाई, चल जाओ ने। आंख में देखना नहीं, भले ही आंख हमारी देख रही है लेकिन हम कैसे अंधे। सुंदर सा जी, Veda ओं में बताया, एक दिन मैं अलग रूप से बात ली थी, आज मैं अलग रूप से बताऊंगी। Veda ओं में बताया कि प्रिय हितकारी और सत्य, सत्य प्रिय और हितकारी वचन बोलिए। जो आपके मुख से प्रिय हितकारी और सत्य वचन ना निकले तो आप मौन रह जाइए। कटु वचन या दुखदायक वचन तो हमारे मुख से निकलना भी नहीं चाहिए। सुंदर सा जी, आज मैं अलग मोड़ से बताऊं कि धामधनी ने बताया, Veda ने, Veda ओं के अंदर हुक्म के द्वारा जो लिखवाया है कि आप, मैं अभी वो बात छोड़ी ने जो गुण वाली कि इधर उधर देखना नहीं है, संसार की ओर देखना नहीं है, देखेंगे तो हमको पता लगेंगे ये लोग ये बोल रहे हैं। सुंदर साथ जी, तो उसने बताया कि आप जब संसार में निकलो ने तब आप भले देख रहे हो, Veda में बताया, Veda में कि आप भले देख रहे हो लेकिन अंधे बन जाओ। Veda में बताया आप देख रहे हो लेकिन अनजान में नहीं देख रहे हो, समझ गए? रहे तो देख रहे हो, ये जाहिरी नेत्रों से तो देख रहे हो, भौतिक नेत्रों से, लेकिन अंदर से आप अंधे बन जाओ, मैं देख नहीं रहा हूं। आप भले संसार की बातें सुन रहे हो लेकिन क्या बन जाओ? गूंगे बन जाओ, बोलना भी नहीं और बहरे भी बन जाओ। क्या बन जाओ? आप सुन रहे हो लेकिन सुन नहीं रहे हो, बहरे बन जाओ। और कोई किसी के साथ बात करने की जरूरत पड़े तो मीठे वचनों से बात कीजिए। Veda में बताया जो आपके अंदर मीठे वचन नहीं निकल रहे हैं तो गूंगे बन जाओ, बोलना मत, बोलना नहीं सुंदर साथ जी, बस गूंगे मौन रहना बहुत अच्छा है। प्रिय या हितकारी वचन बोलिए। यहां भी बताया कि देवचंद्र जी ने किसी की ओर नहीं देखा, जो मतु मेहता और कुंवरबाई की ओर देखा होता तो चर्चा की दृढ़ता टूट जाती ने, वो सुनने के लिए नहीं चल जाता। तो आज भी आप दृढ़ता से सुनने के लिए आज ग्यारह दिन से आ रहे हो, जो संसार की सुनी तो आपके कितने दिन बीच में दज्जाल रूप बन जाते, बन जाते हैं सुंदर साथ जी। तो आपका कल्याण करना है तो किसी की ओर देखना नहीं है। हाँ, कोई ऐसी अनघटित घटना घट गई और राज्य ने कारण कारज रूप रोक लिया तो ये अलग सी बात है, ये धामधनी का हुक्म है। लेकिन अपने मन के आधार पर हुक्म पर बात छोड़कर आप ऐसे बहाना बनाकर जो नहीं आएंगे तो ये आप गुनहगार हो। तो बस आगे मैं बढ़ूं। देवचंद्र जी तो कान पर अगोछा बांधकर सुंदर साजी कान को मुंद कर चले गए और वहां जाकर ऐसी सभा कांजीभट्ट भागवत कथा कर रहे, चर्चा कर रहे श्याम जी के मंदिर में। वहां जाकर वहां बहुत श्रोतागण बैठे थे, वहां जाकर बीच में सभा में सुंदर सा जी बैठ गए। बैठने के बाद ऐसे एकाग्रता से, ऐसे कॉन्ट्रेक्शन के साथ ध्यान से वो चर्चा श्रवण करने लगे। स्वास्थ्य भी ठीक होने लगा। क्या होने लगा? स्वास्थ्य भी ठीक होने लगा। तो आ, आप हम सबको क्या धामधनी बात बता रहे हैं कि आपको भले जितना भी अंदर कष्ट हो, जितना भी दुख हो, बुखार हो, चाहे सिर दर्द हो, लेकिन धामधनी के चरणों में आप आएंगे ना, आपको दुख की ओर ध्यान नहीं जाएगा। सुंदर साथ जी, आप जब इसकी ओर देखेंगे, दुख तो ऐसे ही चल रहा है अंदर, दुख कम नहीं हुआ है, लेकिन आपका ध्यान इसकी ओर नहीं जाएगा ने, तो आपको पता नहीं लगेगा कि वहां दुख रहा है। समझ में आया? जब इसकी ओर ध्यान रखेंगे तो घाव तो गहरा है अंदर, चलो, लेकिन उसकी ओर ध्यान देते ने तभी हमको पता लगता कि दुख रहा है। उसकी ओर ध्यान नहीं देना है। वो दुख कम नहीं हुआ, दुख तो ऐसे ही दुख रहा है अंदर का, लेकिन उसकी ओर ध्यान नहीं है। तो जितनी देर परमात्मा के चरणों में बैठकर सुंदर सा जी धाम धनी की वाणी को सुनेंगे, तब तक हमारा दुख की ओर ध्यान नहीं जाएगा। तो यहाँ देवचंद्र जी ने क्या किया, वहां चर्चा में बैठने के बाद अपना बुखार की ओर, इतना तीव्र बुखार था, उसकी ओर ध्यान नहीं दिया, ऐसे एकाग्रता से चर्चा सुनने लगे। और चर्चा सुनने के बाद जब घर गए तो घर में जाने के बाद पूरा ज्वर जो बुखार था उतर गया और स्वास्थ्य बहुत सुधार आ गया, ठीक भी हो गया। ऐसे लगातार फिर दस बारह दिन चर्चा सुनने के लिए गए। धाम धनी ने आगे बताया, तापर दस पंद्रह दिन हुए, कथा सुनते है कान, तहां आई के हके दीदार दिया, तुमको मेरी है पहचान। बोलिए Shri Prannath.
क्या किया? उसके बाद दस पंद्रह दिन चले गए। कथा तो रोज ही सुनने के लिए जाते थे, वो कोई देवचंद्र जी की कहानी के घटनाक्रम नहीं है। सुंदर साथ जी, हमारे घर के अंदर भी ऐसे कई घटनाक्रम घटते रहते, हमारे शरीर भी ऐसे बना हुआ है पांच तत्वों से, तो वो भी हमके हमारे बाधा रूप बनेंगे, क्योंकि शरीर की रचना ही ऐसी है। लेकिन उसकी ओर ध्यान उसने नहीं दिया, तो परमात्मा की ओर लगे तो धामधनी ने दीदार दिया। और यहाँ धामधनी ने बताया, क्या बताया कि तापर दस पंद्रह दिन हुए, उसके बाद जवर उतरने के बाद भी पंद्रह दिन हो गए, और वहां आए के किसने दीदार दिया? तीसरा दर्शन अक्षरातीत के आवेश स्वरूप ने सामने आ गए। कहा? आप वो स्वरूप में चले जाए, मेरा एक एक शब्द आप सुनते जाओ और वही स्वरूप में आप ध्यान में डूबो। जो यहाँ से बात होती जाएगी बहुत अच्छी तरह से राज्य आपको वर्णन करके बताएंगे। ये मैं बोलने वाली नहीं हूँ, धामधनी आपको विस्तार से बताएंगे कि पौना दो घंटे, दो घंटे तक अक्षरातीत पार ब्रह्म के साथ वार्तालाप होते रहे। सुबह से पौना दस, दस बजे से वार्ता शुरू हुई और उसके बाद पौना बार बारह बजे तक अक्षरातीत राज जी के आवेश स्वरूप ने सुंदर शाह जी वहां दर्शन दिए। वो दर्शन कैसा था ये धामधनी हमको आगे बताएंगे। वो दिन कैसा था, क्या दिन था, मैं ये बताऊं। विक्रम संवत सोलह सौ अठहत्तर आसो मास रविवार का दिन और शुक्ल पक्ष था सुंदर साथ जी उस दिन। और वहां जामनगर में विक्रम संवत सोलह सौ चौसठ में पहुंचे थे और अठहत्तर तो चौदह साल हुए। कितने हुए? चौसठ में प्लस चौदह साल आप प्लस कीजिए तो कितने हुए? सोलह सौ अठहत्तर हुए। तो ये तीसरा दर्शन, तीसरा दर्शन कब हुआ? चालीस साल की उम्र में। धामधनी ने वाणी में भी बताया कि चालीस साल की उम्र में हके दिया दीदार। और एक जगह और भी बताया कि पिया की अति प्रसन्न तीन बेर दिए दर्शन। तारतम बात वतन की कही, यहाँ बीज मंत्र, बीज रूप में तारतम मंत्र किसने दिया? धामधनी अक्षरातीत पूर्ण ब्रह्म परमात्मा ने दीदार दिया। और क्या पूछा? सबसे पहले देवचंद्र जी के अंदर कौन बैठे थे?
श्यामा, तो उसके सामने कौन आएगा? अभी अंतिम है ना, ये कसनी की हद हो गई। श्यामा जी की कसनी कर बताया ना, कहीं कसनी कसी अंग, प्रेम सेवा में ना कियो भंग, कहीं कसौटी करी दुल्ही न सो कारणम सब सयन। ये चौपाई मत भूलना सुंदर साजी, ये चौपाई कोई छोटी सी चौपाई नहीं है। कहीं कसनी कसी अंग, अरे अपने आकार को इतना शब्द तो हमने सिर्फ थोड़ी देर में बोल दिया। ये श्यामा जी को पता है, देवचंद्र जी वाले तन को, कि कितनी कसनी की। आप सोचिए सुंदर साथ जी, चार साल इतना चरण में मैं एक एक बात में क्यों गहराई में जा रही हूँ, समझ में आ रहा है? हम तो सिर्फ चौपाई का अर्थ कर देते, बस आनंद मस्ती से सुन लिया, घर में जाकर ऐसे मस्ती में रात का खाना खा लिया, शांति से आराम से सो गए, सुबह को छह बजे पाँच बजे उठे, बस फॉर्मेलिटी की मंगला आरती कर ली, राज्य को भोग लगा दिया, फिर घर काम में प्रवृत्त हो गए। सुंदर साथ जी, श्यामा जी को देखो, और किसके लिए किया है? एक एक बात में गहराई है। कई कसनी कसी अंग इतने चरण में मैं गहराई में लेके जाती, सुनना। कई कसनी में देखो, मारवाड़ से ले लो, पांच साल की उम्र से ले लो, इतना ही नहीं ग्यारह साल की उम्र से ले लो, चलो वहां से चार साल फिर मारवाड़ प्रदेश में खोज किया, फिर चार साल अनेक साधु संतों के संन्यास मतों में खोज किया, चार साल हरिदासी के यहाँ कितनी सेवा की। हम किसी के यहाँ मंदिर में जाते ना सुंदर साथ जी, चलो आ तो वाणी उतर गई, वाणी उतरने के बाद आप कोई सेवा करते तो कोई ऐसी कोई ऋण नहीं अदा करते हो, समझ गए मेरी बात? कोई उपकार नहीं कर दिया आपने बड़ा, पहचान होने के बाद तो कोई भी कर लेता है। समझ में आ रही है मेरी बात? आप नौतनपुरी में चले गए या मंगलपुरी में चले गए या, या सत्संग हॉल में चले गए, या मान लो कि गांव में जो हमारे मंदिर है पुराने वहां चले गए, वहां जाके आपने बर्तन मांज लिया, झाड़ू लगा लिया, पोछा कर लिया, सुंदर साथ के लिए कोई और रसोई बनाई, थाल भोग के लिए कोई प्रसाद सुधार लिए सुंदर साथ जी, तो आपने तो अपनी जात को कितना बड़ा मान लिया। पहचान के बात कर रहे हो, समझ में आ रहा है? देवचंद्र जी के अंदर तभी पहचान नहीं थी। कई कसनी कशियंग जो हमको पहचान नहीं थी। मैं बताऊं एक बात और गहरी, आपको किसी ने शिव के मंदिर में भेज दिया, आपने किसी को राम के मंदिर में भेज दिया, आपने किसी को शंकर हनुमान के मंदिर में भेज दिया और वहां बोले कि सेवा करो तो आप करेंगे? बताइए मेरे को, जवाब दीजिए, मैं बहुत गहरी बात कर रही हूं। क्यों? उसको तो पता नहीं है, वो तो कर रहे हैं सबकी सेवा, किसके लिए की?
आप अपने पर लो कि मेरे को पहचान नहीं होती तो भी मैं कोई मंदिर में जाके सेवा नहीं करती, और पहचान के बात कर रही तो कोई मैं बड़ा उपकार कर नहीं रही हूं, ये तो मेरा कर्तव्य बनता है, मेरी फर्ज बनती है कि मेरे प्रियतम अक्षरातीत Prannath उस मंदिर की मैं सेवा कर रही हूं। सुंदर साथ जी कई कसनी कशी अंग, प्रेम सेवा में ना पियो कियो भंग, कई कसौटी करी दुल्हीन। दुल्हीन कौन? श्यामा जी, अक्षरातीतनी अर्धांगिनी, आलंदा स्वरूप आह्लादिनी। किसके लिए? और, और एक बात रखूं, हम जाते मंदिर में, मैं आपको पूछूं, आप अपने मंदिर में बैठते या और मंदिर में जाते, मतलब पुरी में जाते, तो क्या घर के मेंबरों के लिए जाते कि अपने आत्मा कल्याण के लिए जाते? क्या सुंदर साथ आप भक्ति करते हो या घर में वाणी पढ़ते हो, सेवा पूजा करते हो, ध्यान करते हो, चिंतन मनन करते हो, तो घर के चार मेंबरों के लिए कि अपने लिए? क्यों भाई? श्यामा जी ने किसके लिए साधना की, किसके लिए की? सुंदर साथ जी एक एक शब्द सुनिए आप, किसके लिए की? हमारे लिए की। सुंदर साथ जी एक एक शब्द को आप देखना, बहुत गहराई में वाणी ले जा रही। अभी तो हम ऊपर का भी नहीं खोल रहे क्योंकि सीमित है ना, मर्यादा है, समय की एक मर्यादा है, कहाँ तक करे Vani-Charcha. ये वाणी-चर्चा करने की थोड़ी चीज है, ये तो प्रेम और विरह का सौदा है, समझ गए? ये तो प्रेम और विरह का सौदा है वाणी, ये थोड़ी चर्चा करने की चीज है। हमारे घर की बात हम रोज पड़ोस में गाते क्या? ये तो ऐसी बात हुई कि मैं हमारे घर की बात रोज पड़ोस में गाती हूँ। देखो आज कितने लोगों के सामने गा रही हूँ। घर की बात कोई एक सामान्य सी बात भी कोई आ जाते तो हम बंद कर देते, तीसरे लोग आ जाते तो घर की बात भी हम बंद, जो देखो वो आ गए, घर की बात नहीं करनी चाहिए ना। इंद्रावती जी ने सिंधी में जाके धामधनी ने बता दिया कि बात पड़ोसन भी ना सुने, बता दिया ने कि पड़ोसी भी ना सुने। आज हम शेरियों गलियों में गा रहे हैं, गा रहे ने। धामधनी ने क्यों गाया, क्यों गाया ये वाणी? ये वाणी क्या है सुंदर साज? ये करने की चीज है, कहने की नहीं है, स्वयं चलने की चीज है। ये चलने की बात है, कहने की बात नहीं है। बस उस पर चलो, थोड़ा सा भी लो लेकिन चलो। लेकिन धामधनी आज गवा जाए रे, बस गवा। इसलिए तो इंद्रावती ने कहा कि मैं विरह का दर्द बस गाती जा रही हूँ, गाती जा रही हूँ, उसमें डूब तो नहीं पा रही हूँ। तो सुंदर साजी धामधनी श्यामा जी ने क्या कशनी की? पिया मैं बहुत तो को ढूंढिया, छोड़ धंधा सब और, पुछत फिरत सुहागनी पिया बतावे मोहे कोई ठोर। पिया मैं बहुत तो को ढूंढिया, हे पिया, हे Prannath, मैंने तेरे लिए कितनी जगह जगह ढूंढा, तेरे को कई कई जगह मैंने खोजा, हर जगह मैं जाके पूछती थी कि मेरे पिया का ठोर बताइए। जहाँ जाती हूँ कोई राम का ठोर बताते, कोई जगह जाती हूँ हनुमान का ठोर बताते, कोई जगह जाती देवी का ठोर बताते, कोई जगह जाती तो शिव का ठोर बताते, कोई जगह जाती तो विष्णु का ठोर बताते, कोई जगह जाती तो विष्णु के और अवतार वाले ठोर बताते, लेकिन किसी ने पार ब्रह्म का ठोर तो ठिकाना तो बताया नहीं है। यहाँ बताया कि पुछत फिरत सुहागनी, सुहागनी मैंने बताया था किसको कहते हैं कि एक अर्धांगिनी पतिव्रता स्त्री पतिव्रता पणे एक पारब्रह्म की खोज में निकल पड़ी है। कोई मेरे को पारब्रह्म अक्षरातीत का ठिकाना बताएंगे क्या कोई? लेकिन इस संसार में कोई आए ही नहीं थे, इससे पहले कौन बताए, इससे पहले कोई आए ही नहीं थे सुंदर साथ जी। तो यहाँ श्यामा जी को जो तीसरा दर्शन हुआ, सुंदर साथ जी यहाँ खोजते खोजते जब आगे बढ़ रही है और तीसरे दर्शन में जब पहुंचे तो यहाँ बताया कि तुमको मेरी है पहचान। किसने पूछा? अक्षरातीत ने, कि तू मेरे को जानती है, मेरे को क्या पहचानती है कि मैं कौन हूं? तब श्यामा जी ने क्या बोला पता है? श्यामा जी ने बोला कि मैं आपको पूर्ण रूप से, वास्तविक रूप से नहीं जानती हूं, मेरे को सिर्फ इतना पता है कि तुम मेरे आत्मा के खाविंद हो, लेकिन ये पूर्ण रूप से नहीं कह रही हूं, मैं अज्ञानता में कह रही हूं। तब राज जी ने जाके बताया कि तुम पूर्ण रूप से नहीं कह रही हो ने श्यामा जी, तो तू कौन है ये आपको पता है? तू कौन है? सुंदर साथ जी ये किसकी बात है? मैं रोज अलग अलग मोड़ से बात लेती हूं ने कि हमने हमको जाना नहीं कि हम कौन है, हम कौन है और कहां से आए हैं और संसार छोड़कर जाना कहाँ है, शरीर छोड़कर, तो ये ठिकाना हमने खोजा नहीं सुंदर साथ जी। तो यहाँ भी पूछ रहे कि तुम कौन हो, क्या आपकी जात को आप पहचानते हो? तो आपको भी कोई पूछेंगे कि आप कौन हो तो आप बता पाएंगे क्या?
समझ गए? ये श्यामा जी को नहीं पूछ रहे हैं। आज श्यामा जी गुनहगार नहीं है, क्योंकि श्यामा जी तभी तो वाणी नहीं उतरी थी। आज वाणी उतर गई 400 साल और जागणी लीला का अंतिम आखिरी समय चल रहा है, तो भी हमने जाना नहीं कि हम कौन। हाँ, हमने बोल तो दिया कि परम धाम के हम आत्म है, लेकिन ये हमारा परात्म कैसा, उसका वर्णन करने के लिए कोई बोलेगा तो क्या हम कर पाएंगे? कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। हमारा मूल तन कैसा है, मूल मिलावा कैसा है, ये हमने अंतर्दृष्टि से देखा, आंतरिक दृष्टि से देखा नहीं है। तो यहाँ बोला, राज जी ने पूछा कि श्यामा जी, उसको तो पता है ना। फिर मैं एक बात बीच में बताऊं, क्यों पूछा कि तुम कौन है, आपको याद आएगा? सुंदर सा जी वाणी बहुत गहरी है, मैं कितनी लिंगों को जोड़ू, कितनी लिंक को छोड़ू, आज बहुत प्रसंग लेना है, लेकिन राज जी आगे बढ़ने ही नहीं दे रहे। राज जी आगे वाली सब बात याद करवा रहे हैं, आप ध्यान से सुनना। हम उससे पहले कहाँ थे? यहां आया उससे पहले रास में कहाँ थे? रास में थे। ब्रज तो उससे पहले थे ना, रास में थे। राज जी ने रास की बात को याद दिला, इसलिए पूछा है कि तुम कौन हो। चलो मेरे को तो नहीं पहचानती हो, मेरे को पूर्ण रूप से नहीं पहचानती हो, क्योंकि मैं इस बार पहली बार इस संसार में आया हूं। राज जी ने क्या बोला? इससे पहले तो 24 अवतार विष्णु के आते और जाते थे, मैं कभी भी इस संसार में आया नहीं था, तो कोई नहीं पहचानते। मान लो कि इस संसार में हम पहली बार आते तो कोई लोग थोड़ी पहचानते, समझ गए? ऐसे राज्य की कैसे आए? पहली बार आए ना, दो बार आए, लेकिन देवचंद्र जी ने देखा ना। तीसरी बार आए तो भी देवचंद्र जी अकेले देख रहे हैं, लेकिन पूछा कि भाई मैं पहली बार आया हूं तो चलो मेरे को नहीं आप पहचानेगी, लेकिन विष्णु के अवतार जो आते थे जाते थे उसको आप पहचानती थी। और विष्णु के अवतार ने कृष्ण के रूप में ब्रज और रास में जो लीला की थी, इस ध्यान से सुनना जो याद दिला रही हूं, तभी तू रास में थी श्यामा जी, तभी तू रास में थी, तो आज तू राधिका हो और मैं कृष्ण हूं, इस रूप में क्या तू मेरे को पहचान रही हो? क्या पूछा राज जी ने? तू इसलिए नहीं जान रही हो। और आगे पूछा कि तुमको तेरी पहचान है क्या, तू अपनी के अपनी जात को जानती हो? ये क्यों पूछा? मैं और आगे ले जाऊंगी। सुंदर सा जी इसलिए पूछा कि जब रास में आंख मिचामनी की जब रामत चल रही थी, रास में आई थी ना रामत, मैंने बहुत विस्तार से समझाई थी सब रामतों को। आंख मिचामनी की, करताल की, कोणिया की, गुमलड़ा की, है ऐसी कई रामतें बताई थी, आंबा की। तो ऐसी रामतों में आंख मिचामनी में सुंदर सा जी एक बार जब राज्य को खोजने के लिए सखिया गई, फिर श्यामा जी का जब दाव आया तो श्यामा जी को राज जी ने पूछा कि श्यामा जी ऐसा करो ने, मैं आपके बदले में दा, दाव दे दूं? तब श्यामा जी ने क्या बोला था पता है? श्यामा जी ने बोला कि मैं खेल नहीं जानती क्या, मैं खेल नहीं कर सकती क्या, मैं मैं अपना दाव नहीं दे सकती क्या, तो आप मेरे बदले दाव दे रहे हो। तब राज जी मंद मंद मुस्कुराए थे। राज जी ने अंदर से अंदर सोचा कि मैं देखता हूं तू मेरे को कैसे ढूंढेगी, मैं देखता हूं कि तू मेरे को कैसे ढूंढूंगी, देखता हूं। तो श्यामा जी ने बोला कि मैं आपको खोज लूंगी। देखो थक गई, चालीस साल से खोज रही, मिले राज जी नहीं मिले, राज जी नहीं मिले। राज जी को अंदर चिंता हुई, वो दुखी हुए कि भाई मेरी श्यामा जी चालीस साल से खोज रही है, वहां तो बड़े बड़े वादे किए थे, दावे भी किए थे और बड़ी बड़ी बातें भी रखी थी कि धनी मैं खोज लूंगी आपको, आपको मेरे बदले दाव नहीं देना है। तो देखो आज मेरे को खोज नहीं रही है, मैं नहीं उसको मिल रहा हूं, लेकिन आज मेरे को सामने से जाना पड़ेगा, क्योंकि मेरी श्यामा जी मेरे को खोजते खोजते बेचारी परेशान, हैरान और थक गई है। तो सुंदर सा जी हमसे पहले फिर कौन आए? राजी आए। कौन आए? इसलिए बोला ने पांच बेर पियो हम वास्ते सागर में डारिया आप। तो यहाँ श्यामा जी के अंदर जो अहंकार था और एक जो बल था और जो दावा था बड़ा बड़ा, तो वो भी नीचे गिर गई या नो गिर गई? गिर गई ना सुंदर साथ जी। खेल में हमारा कुछ चलने वाला, इसलिए हम बोलते कि हम तो हाथ हुक्म के हक के हाथ हुक्म, ई तुम्हारा पिया जी क्या चले जो जानो त्यो क्यों रो खसम, खेल में हमारा कुछ चलने वाला नहीं है। यहाँ श्यामा जी को बोला कि बाई नाम तुम्हारा सुंदर, तुम खेले ब्रजरास में, मनोरथ ना भये पूरण, तो तीसरो रचियो इनसे। अरे तुम्हारा नाम सुंदरबाई है, तुम ब्रज रास में खेल चुके हो, तभी तुम्हारा मनोरथ पूरा नहीं हुआ था, इच्छाएं पूरी नहीं हुई थी। कई इच्छाएं पूरी नहीं हुई थी सुंदर साथ जी? कौन कौन सी इच्छाएं पूरी नहीं हो रही थी? हमने वो क्या बोला परम बताया? गोकुल में ग्यारह साल बावन दिन की लीला हुई, वहां तो बहाना कर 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 हम राज जी को मिलने के लिए, अक्षरातीत को मिलने के लिए कुंजनी कुंज की गलियों में गोकुल में जाती थी। फिर रास में भी गए, लेकिन रास में तो अकेले ही साथ में रहे, गोकुल में भी अकेले रहे, इतना ही छोटा सा गोकुल बताया, और जगह तो घूमने के लिए गए नहीं। तो परमधाम जाकर क्या बोला हमने कि धनी इतने से छोटू से छोटे से गोकुल बताया, उसमें भी आप साथ में रहे। इतने छोटे से गोकुल बताया, उसमें भी आप साथ में रहे। नहीं हमने RAJKOT देखा, नहीं हमने अहमदाबाद देखा, नहीं हमने गोकुल मथुरा यहाँ का भी देखा, नहीं हमने शिमला देखा, और क्या क्या नाम लूं, मेरे को तो देखना ही नहीं, ने पूछ बोलना ही नहीं है, बहुत देख लिया। आज मैं सुबह को एक सुंदर साथ को बोल रही थी कि धनी खेल को बहुत देख लिया। सुंदर साथ के साथ बात कर, बात कर रही थी कि बहुत हो गया धनी, खेल को बस बहुत देख लिया, अभी हमारी इच्छा अभी अधूरी नहीं है, बहुत देख लिया, बस ये खेल को जब आप इच्छा हो तो खत्म कर दो। ऐसी हमारी बात दो मिनट हुई सुंदर साथ के साथ। लेकिन परम धाम में जाके राज जी को हमने क्या बोला पता है? अरे राज जी, हम अलग-अलग शहर में अलग-अलग हमने घुमा भी नहीं, मायके वाला ससुराल वाला, वहां तो आप साथ में थे ना, तो दुख हो, गोकुल में तो धनी साथ में रहे ने, तो हम दुख, हमने दुख देखा ही नहीं। यहाँ राज जी अभी पता लगा कि एक घंटे सेवा पूजा करने के बाद भी दर्शन, तभी पता लगा वो तो नित्य उठे हमारे आंगने। समझ में आ रहा है मैं इशारा दे रही हूं। नित्य उठने के बाद क्या करते थे वाला जी? आंगने, हमारे आंगन में खड़े हो जाते, तो हम उसको क्या बोलते थे? छलिया धुतारा। आज पता लगा कि स्वरूप साहब घर में आने के बाद कितनी सेवा में समय देना पड़ता, एक घंटे पढ़ते, एक घंटे सेवा में लग जाते, तो भी ये छलिए दर्शन नहीं देते ने सुंदर साथ जी ये दर्शन। तभी पता लगा ने धामधनी ने बताया कि उसका बाघा वस्त्र बदलते रहो, ये मेहमान की तरह नहीं आए हैं, उसके साथ बातचीत नहीं करेंगे तो मेहमान कितनी देर रुकेंगे घर में? समझ गए? कोई हमारे घर पे आगंतुक अतिथि आ जाए और उसको तीन दिन तक रोको, उसको अनेक अनेक प्रकार की वानगी मिठाई खिलाते रहो, बहुत कुछ उसके पीछे आप सेवा करते रहो, उसका बिछोना बहुत अच्छी तरह से बिछाओ, लेकिन उसके साथ थोड़ी सी बात न करो तो एक दिन रुकेगा, दूसरे दिन चला जाएगा, चला जाएगा ने। ये मेहमान धामधनी ने सनंद में बताया ना कि सादिया मेहमान गति के लिए वो नहीं आया है, उसके साथ बात करनी है सुंदर साथ जी। तो ये पता कब लगा? झांकड़ी ब्रह्मांड में आए तभी लगा, वहां हमने देखा नहीं था। ब्रज और रास में धनी साथ में रहे तो परमधाम मूल मिला में जाके हमने क्या बोला कि धनी आपने जो कहा था वो ऐसा खेल तो हमने देखा भी नहीं। सुंदर साथ जी व्रज में और रास में तो कितना आनंद था कि काम करने के बाद धनी फिर मिलते थे, मीठी मीठी बातें होती थी। आज कितना बहाना कर कर सुंदर साथ जी एक दिन के लिए आना चर्चा सुनने के लिए तो कितनी तकलीफ और कितना कितनी परेशानियां होती है। तो तभी हमको यह पता लगा सुंदर साथ जी, तो हम आगे बढ़े कि देवचंद्र जी को जो दर्शन दिया तो उसने बोला कि बाई नाम तुम्हारा सुंदर, तुम खेले ब्रज रास में, मनोरथ ना भये पूर्ण। तुम्हारा मनोरथ पूरा नहीं हुआ। क्या इच्छाएं पूरी नहीं हुई? अलग अलग देश, अलग अलग भेष, अलग अलग बोली और अलग अलग गांव, अलग अलग परिवार और गृहस्थी में पति बच्चे, और जो दुख देखना था वो दुख की बातें वहां पूर्ण नहीं हुई। ये, ये फिर और वाणी में बताया, कछु इनवध कियो रास, फेल के खेले फिरे घर, उमेद न रहिया पूर्ण तो धाक मन में रही। उमेद न हुआ पूर्ण तो धाक मन में रही। कछु इनविध कियो रास, फेल के खेले फिरे घर, खेल के फिर हम घर पे गए, लेकिन वहां हमारी उम्मीदा पूर्ण ना हुई। और सुंदर सा जी, सुंदरबाई अलग नहीं है और श्यामा जी भी अलग नहीं है। सुंदरबाई स्वरूप श्यामा जी के रूप में लीला कर रहे हैं, क्योंकि धामधनी ने बताया कि यामे श्यामा जी की सूरत आई सार, मतु मेता घर अवतार। ये कौन आया? सुंदरबाई इन फेरे आए सात कारण जी, भेजे धनिया आवेश दे के न्यारे न हुए एक चरण जी। सुंदर सा जी एक पल हमसे न्यारे नहीं है। सुंदरबाई किसके साथ आई और क्यों आई? धामधनी ने पहले से बोल के रखा था ने के लिया वो बुलाई तुम रूह अल्लाह जो रूहे मेरी आशिक रबद किया प्यार वास्ते के हो कहलाया हक। और गुजराती में भी आके एक प्रकरण में बोलते हो सुंदर सुंदर साथ जी सुंदर बाई अपन माटे किसके लिए आए?
जी।
हमारे लिए। सुंदर बाई इस संसार में चौथे दिन में रसूले धरा कदम। धामधनी ने वाणी में बताया ने कि चौथे दिन में रसूल, रसूल कौन? मलकी स्वरूप रूहल्ला सुंदर बाई ने चौथे दिन में हमारे लिए कदम धरा। और यहाँ चौपाई में बताया, सुनना आप ध्यान से, कि वही किशोर अति सुंदर खेला स्वरूप जो वृंदावन, वही किशोर अति सुंदर खेला स्वरूप जो वृंदावन, यो गवाही देते मन। सुंदर साथ जी ऐसे देवचंद्र जी के जैसे ज्ञान जी भट्ट के वहां जब तीसरा दर्शन हुआ तो किस वही के स्वरूप थे और परम धाम के श्रृंगार में आए थे। किस श्रृंगार में? रास के श्रृंगार में नहीं, उसका प्रमाण भी मैं दूंगी सुंदर साथ जी। नवरंग कृत सुंदर सुंदर सागर है, नवरंग स्वामी के कृत जो सुंदर सागर है और जो वृतांत मुक्तावली है, उस दोनों में प्रमाण भी दिया है। क्या प्रमाण दिया है ये मैं आगे बताऊंगी कि जो देवचंद्र जी को दर्शन देने वाले जो स्वरूप थे सुंदर साथ जी, वो कहीं ऐसा भी मानते हैं कि वो रास बिहारी बांके बिहारी वाला रास का स्वरूप था, लेकिन वास्तविकता तो यही है वो रास का स्वरूप नहीं था। परम धाम के श्रृंगार में देवचंद्र जी के आ, सामने आने वाला स्वरूप जो अखंड ब्रज और रास में श्री कृष्ण के रूप में जो अक्षरातीत की आवेश शक्ति ने जो लीला की थी, वही आवेश शक्ति देवचंद्र जी के सामने चौथे दिन में कांजी भट्ट के वहां श्याम जी के मंदिर में दर्शन दे रही है। वो स्वरूप इतना सुंदर है। यहाँ लालदास जी महाराज ने महामती के शब्दों में बताया कि इतना सुंदर ये स्वरूप है, इतना सुंदर है कि उसकी बराबरी, इसकी महिमा, उसका सौंदर्य किसी के बराबर समान दिया नहीं जा सकता है। उस स्वरूप को देखकर देखकर श्यामा जी ऐसे मंत्र मुग्ध हो जाती है और देखकर वो स्वरूप को देखते देखते अंदर से क्या भाव प्रकट होता है श्यामा जी के अंदर कि मेरे मन ऐसा गवाही दे रहा है। क्या गवाही दे रहा है? आगे सुंदर सा जी धामधनी बता रहे कि रास वाला स्वरूप और जो परम धाम के श्रृंगार वाला स्वरूप, उसका प्रमाण मैंने अभी बताया कि नवरंग स्वामी कृत जो वो जो बताया है नवरंग स्वामी कृत में, सुंदर सागर में और वृत्तांत मुक्तावली में प्रमाण दिया है। पहले मैं रास का श्रृंगार वाला वर्णन करूंगी कि पिंडी ऊपर पाइचा जीणी कुरी जरवार, केसरिये रंग सुथणी इंद्रावती निरखे करार। पीड़ी पटोली पेरी एक भातनी, विविध पेरे जड़ाव, जीव तણા जीवन જોઈએ ત્યારે નવ મૂકે લગાર। आ दोनों प्रमाण दिए, पिंडी ऊपर पाइचा ने झीणी कुड़ी जलवार। सुंदर सा जी वर्णन रास के श्रृंगार का है। तो रास के श्रृंगार में जो वर्णन आया है उसमें क्या है, तो सुथनी नीचे वाला पायजामा जो रास के स्वरूप में रास बिहारी बांके बिहारी ने स्वरूप जो धारण किए थे उसमें जो पायजामा नीचे का सुथनी है सुंदर सा जी वो केसरिया रंग की है, नीचे से चुन्नटों में जड़तर काम किया हुआ है, लेकिन ऊपर पीली पटोली पहनी है। क्या पहनी है? रास के श्रृंगार में पीली पटोली पहनी है, रास के वर्णन में बोला। और जो पिछोरी है वो सेंदुरिया रंग की बताई है। और परमधाम के श्रृंगार में क्या पिछोरी है? आसमानी रंग की है। और परमधाम के श्रृंगार है उसमें सेंदुरिया रंग की पाग पहनी है, लेकिन रास के श्रृंगार में मुकुट बताया है। क्या बना बताया है? मुकुट बताया है। फिर रास के श्रृंगार में नीचे चोटी गुथी हुई है, बाल में चोटी गुथी हुई है। परमधाम के श्रृंगार में घुंघराला बाल है। और सुंदर सागर और वृत्तांत मुक्तावली में रजभूषण दास जी ने बताया और नवरंग स्वामी कृत में नवरंग स्वामी ने भी बताया कि जो परमधाम का श्रृंगार है उसमें सफेद रंग का जामा, केसरिया रंग की इजार, नीलो न पीलो बीच के रंग को पटुका और आसमानी रंग की पिछोरी और सिंदूरिया रंग की पाग पहनी है, लेकिन रात से श्रृंगार अलग है। तो ये दोनों का प्रमाण भी है। और मैंने अभी भी बताया सुंदर साथ जी कि देवचंद्र जी के सामने आने वाला जो स्वरूप है वो रास का इसलिए नहीं होगा क्योंकि अभी बताया कि रास खेल के फिर परम धाम गए ना, उमेदा न हुआ पूर्ण, तो वहां जाके श्यामा जी को बोला कि जाओ श्यामा जी, तुम बारह हजार आत्माओं को लेकर उसका खेल पूरा अभी नहीं हुआ है, जागड़ी ब्रह्मांड में जाओ और उस खेल में बारह हजार आत्मा जब खेल देख ले तो वापस परमधाम लेकर फिर आना और बारह हजार आत्माओं को जगाने का उत्तरदायित्व आपको सौंपता हूं। लेकिन चौथे दिन में वो जामा में लीला नहीं होगी। श्यामा जी किसको सौंपेगी? पांचवें दिन में इंद्रावती को सौंपेगी। लेकिन वहां सिरदार किसको बनाया? श्यामा जी को। अभी चौथे दिन की लीला चल रही है ना सुंदर शाह जी, तो वहां से भेजने वाले कौन है? अक्षरातीत। तो दर्शन देने वाले परमधाम के श्रृंगार में हो गए ना तो रास के श्रृंगार में नहीं है। और श्यामा जी को और भी बोला कि बारह हजार आत्माओं का और मूल मिलावा का वर्णन भी बाईस दिन मिलन होगा। कितना दिन? जन्माष्टमी के दिन आया और भादरवा सुद चौदस तक सुंदर साथ जी इतने दिन मिलन रहेगा ने, बाईस दिन। अंतिम की मैं बात कर रही हूं तो बाईस दिन का जब मिलन रहता है तो तभी जागणी के उत्तरदायित्व की पूरी शोभा देते ना उसको सुंदर साथ जी। तो कौन होगा उसके सामने आने वाला स्वरूप भी? परम धाम के श्रृंगार में होगा। और फिर वापस जाने की बाद भी परम धाम मूल मिलावा के बाद भी परम धाम के श्रृंगार में अक्षरा तिथि कह सकेगा। और भी हम समझते हैं ना कि एक चौपाई जो तारतम के बीज रूप में एक चौपाई उतरी, निज नाम श्री कृष्ण जी अनादि अक्षरा तीत, सो तो अब जाहिर भये सब विद्वतन सहित। तो यह तारतम के बीज रूप चौपाई उतरी। कितनी? तारतम के बीज रूप चौपाई उतरी सुंदर साथ जी। और उसकी जो विस्तार है वो पांच चौपाई वाला नीचे वाला विस्तार वो महामती के धाम दिल से, इंद्रावती के धाम दिल से पांचवें दिन में उतरेगी। उसमें से दूसरी, तीसरी, चौथी और पांचवी जो चौपाई बीच वाली चार चौपाई है वो दीव बंदर में जयरामाई कंसारा को जगाने के लिए जब जाएंगे तभी सत्रह सौ बाईस में उतरेगी। और अंतिम वाली जो छठे नंबर की चौपाई है वो अनूप शहर में सुंदर साजी प्रकाश हिंदुस्तानी का अवतरण होगा, तभी छठी चौपाई अंतिम वाली जो चौपाई है तारतम मंत्र की वो तभी उतरेगी। और तारतम का विस्तार छह चौपाई का विस्तार और एक सौ ने बारह चौपाई प्रगटवाणी और उसका विस्तार अठारह हजार सात सौ और अट्ठावन चौपाई। इसलिए धामधनी ने बताया कि तारतम को तारतम इंद्रावती अंग विस्तार, पहिया देखा या पार का वरी पार के भी पार। सुंदर सा जी यहाँ यह भी बताया कि तारतम का यही रस चढ़िया जहर उतारे, निर्विषी काया करे जीव जागे करारे। तो तारतम क्या क्या करेगा वो वाणी उतरेगी तभी हम बताएंगे, लेकिन यहाँ तो मेरे को एक बीज मंत्र की बात करनी है। तो जो एक चौपाई देवचंद्र जी के अंदर जो श्यामा जी बैठी है उसके मुख से उतरी, हम घनी कई बार सुनते आ रहे हैं ना हमारी परंपरा में कि नहीं षोड़ाक्षरी मंत्र निजनाम श्री कृष्ण जी अनादि अक्षरातीत वो कृष्ण जी ने बोला दर्शन दे के, और पीछे वाला जो दो चरण है वो श्यामा जी ने बोला। सुंदर सा जी ऐसा नहीं है, चार चरण में दो व्यक्ति नहीं बोलेंगे, तो नीचे वाला जो चरण है सो तो अब जाहिर भये सब विदवतन सहित, वहां ऐसा लिखा होगा कि मैं उत्तम पुरुष जाहिर हुआ।
प्रथम पुरुष की जगह में उत्तम पुरुष अक्षरातीत जाहिर हुआ, ऐसा वहां लिखा हुआ होगा। सुंदर सा जी ऐसा नहीं है, ये दोनों जो चरण है, चारों चरण है, एक चौपाई है जो निजनाम श्री कृष्ण जी अनादि अक्षरातीत सो तो अब जाहिर भये सविद वतन सहित। ये कहने वाला तो अक्षरातीत है, उसकी आवेश शक्ति से अवतरण हो रहा है, लेकिन बोलने वाली अंदर कौन है? श्यामा जी है। और जब श्याम जी के मंदिर में दर्शन जो हो रहा है सुंदर साथ जी, तब दर्शन में वार्तालाप जो हो रहे हैं, तभी सुन कौन रहे हैं? एक श्यामा जी। और श्रीमंत चौधरी धनवान लोग बैठे, उसको दिखाई नहीं पड़ रहा है ने, और सुन भी एक श्यामा जी रही रही है और दिखाई भी उसको एक को हो रहा है ने, और किसी को नहीं हो रहा है। और जब दर्शन हुआ तो पूरा तेज पुंज ऐसे आकाश में पूरी ऐसे जब दृष्टि हुई तो ऐसे पूरा नूर नूर इतना प्रकाश निकल रहा था, उसके बीच से एक तेज पुंज ऐसा दिखाई पड़ा। और जैसे तेज पुंज दिखाया तो उसके सामने इतना मंत्र मुग्ध होकर श्यामा जी देख रही है। देखते देखते उसके अंदर जब ये स्वरूप चला गया, तो अंदर जब स्वरूप चला गया, फिर आगे पूछा, क्या बोला देवचंद्र जी के अंदर बैठे हुई श्यामा महारानी ने, मैंने अभी आधी बात छोड़ी सुंदर साथ जी के दोनों जो एक चौपाई और जो चारों चरण है ये सिर्फ श्यामा जी ने ही बोला है। और कहाँ बोला ये भी मैं बताऊंगी कि जब अंदर जब स्वरूप गया तो अंदर से इतने आनंदित हो गई श्यामा जी, Satguru स्वरूप इतना आनंदित हो गए सुंदर साथ जी कि उसके अंदर उमंग समा नहीं रहा है। जब घर में गए तो घर में जाकर उसको ऐसा लगा कि ये बात मैं किन सो कहूँ, ये बात मैं किन सो कहूँ। तब जब गांगजी भाई को सुंदर साथ जी बताती, इससे पहले किन सो कहूँ किन सो, तो इतने आनंद अंदर भर जाते हैं। तो वहां जाके एक चौपाई उतरती है कि निज नाम श्री कृष्ण जी अनादि अक्षरातीत, लेकिन तारतम के बीज रूप सिर्फ मंत्र एक ही चौपाई का अवतरण हुआ। पीछे वाली जो पांच चौपाई है वो पांचवें दिन में महामती के धाम दिल से उतरी। और सुंदर साथ जी आगे हम जाएंगे तब आगे का हम समझते जाएंगे, लेकिन मेरे को यह बताना है कि जो दर्शन देने वाले वो स्वरूप थे वो पारब्रह्म अक्षरातीत का आवेश स्वरूप था, परम धाम के श्रृंगार में था। और जैसे तेज पुंज दिखाई पड़ा और आगे जब बात करते रहे और श्यामा जी पूछ रही है कि धनी अब जाओगे कहाँ?
जब इतना बताए ना कि तुम्हारा नाम बाई सुंदर, तुम सुंदर बाई हो, तुम अकेली इस संसार में नहीं आई हो, तुम्हारे जैसी बारह हजार आत्माएं आई है, उसको जगा के वापस परम धाम आना है। और भी बताया आगे कि आपको चर्चा करके सब आत्माओं को पहचान करवानी है। तभी सुंदरबाई कहती है कि धनी वो साथ में कहाँ ढूंढूंगा, वो साथ में कहाँ ढूंढूंगा। तभी बोला कि तेरे को तो पता नहीं है श्यामा जी के साथ कहाँ कहाँ पर है, लेकिन तू चर्चा तो प्रारंभ कर दे। क्या बोला? तो सुंदर साथ जी, ये किसकी बात है, ये किसकी बात है कि मैं भेजूंगा तमाम। तुम पहले दिन किस डेट पे आप चर्चा शुरू की हमने? डेट तब क्या थी? तीन तारीख थी ना, तीन तारीख शुक्रवार था सुंदर साथ जी। तो उसने बोला कि तेरे को आत्मा को ढूंढ ढूंढ के लाना या पहचानना ये तेरी शोभा नहीं है, ये शोभा मेरे को दी है। धामधनी ने बोला कि अभी मैं तुमको शोभा दूंगा, लेकिन तेरे को तो बस चर्चा प्रारंभ करनी है, मैं भेजूंगा तमाम। फिर श्यामा जी ने बोला कि धनी तो वो साथ है कहाँ? तो उसने बोला कि तेरे पर भी फरामोशी के आवरण है, तेरे भी पर नींद के आवरण है, तू नहीं ढूंढ पाओगी। तेरे को क्या पता कि श्याम हॉल के पास और आत्माएं हैं, या श्रद्धा सोसाइटी में है, या आसपास में मेटोड़ा, या कहाँ कहाँ से। तो हमारे खोखरदर से भी सुंदर साथ आए हैं, और आज मैंने देखा अभी बामणासा से भी सुंदर साथ आए हैं। ऐसे बहुत बहुत बार बार से आज सुंदर साथ अलग अलग से आए हैं। और RAJKOT में भी या लक्ष्मी नगर या अलग राधा नगर, कहीं कहीं से सुंदर साथ, परिवार पार्क, कहीं कहीं से सुंदर साथ आए हैं। तो ये तेरे को खोजना नहीं है, जब तू बात शुरू करेगी तो सुंदर साथ एक से दूसरे, दूसरे से तीसरे, ऐसे बात प्रसरेगी और सब सुंदर साथ की भीड़ लगने लगेगी। पहले पहले दिन थोड़ा कम आएंगे, दूसरे दिन, लेकिन ग्यारह बारह दिन होगा तभी पूरा पंडाल भर जाएगा। तो ये तेरे को चिंता करने की जरूरत नहीं है सुंदर साथ जी। तो हमको भी क्या करना है कि तू चर्चा शुरू कर दे हे श्यामा जी। फिर जैसे ये स्वरूप अंदर गया सुंदर साथ जी, तो ये स्वरूप तब धामधनी को पूछा। फिर श्यामा जी को तो पता ही नहीं है, श्यामा जी पूछ रही है कि धामधनी जाएंगे कहाँ?
तब क्या बोला कि अंदर बैठे आकार में मैं तुम्हारे धाम दिल में अंदर में प्रवेश करके बैठो, आपके दिल को मैं अर्श धाम दिल बनाऊंगा। तब श्यामा जी ने बोला कि तो मेरे को पूछने की जरूरत ही क्या है, क्या आवश्यकता है। देखो धाम धनी स्वयं दिल में बैठ जाते तो पूछने की जरूरत नहीं रहती। तुम रोज बोलते ना अरस तुम्हारा मेरा दिल है, तुम आए करो आराम। सुंदर से मासुक सेजन आइया, मैं एक दिन ये चौपाई भी लेती ने। सुंदर सा जी हमारे धाम दिल में किसको बैठाना है? अक्षरा, उसकी सेज बिछानी है कोमल कोमल, उसकी ये धाम दिल में, आत्मा के धाम दिल में बैठाना है। तो यहाँ भी बताया कि तुम्हारे धाम दिल में बैठ जाऊंगा, तो उसने बोला कि तुम स्वयं आकर बैठ जाऊंगा तो मेरे को तो पूछने की जरूरत। जैसे ही अंदर आके बैठ गया तो श्यामा जी को हद से लेकर पाताल से लेकर परम धाम का शब्द दर्शी दिखाई देने लगा, अखंड ब्रज दिखाई देने लगा, अखंड रास दिखाई देने लगा। ऐसा ही नहीं, जो भागवत, गीता, महाभारत आदि और धर्मशास्त्र के जो गुज मायने थे सुंदर शाह जी, वो भी अंदर खुलने लगे। क्या क्या खुलने लगे सुंदर शाह जी? मैं एक बात यहाँ बहुत गहराई वाली रखना चाहती हूँ कि सब सुंदर साथ को कहने को एक परंपरा से हम सुनते आ रहे हैं कि भाई सब सुंदर साथ बोलते हैं कि चौदह साल भागवत सुना उसके बाद दीदार हुआ। हम सुनते आ रहे नहीं, सुंदर शाह जी भागवत सुना इसलिए दर्शन नहीं हुआ। मैं यहाँ प्रमाण दूंगी आपको। उसके बाद की जब चौपाई आएगी, आप गीत, आप घर पे जाके ये बीतक साहिब खोल के देख लेना, उसमें बताया कि भागवत कलाम तुम्हारा, ये भागवत कागज तुम्हारा, जो तुम्हें खुले कलाम और कोई ना खोल सके, जो मिले खलक। बताइए मेरे को जवाब दे दीजिए उसका। ये भागवत कागज तुम्हारा जो तुम्हें खुले कलाम, भागवत का जो हमारे लिए कागज आया, पत्र आया, संदेश आया, चाहे भागवत में या गीता में या महाभारत में या माहेश्वर तंत्र में या पुराण संहिता में या जो भी भविष्योत्तर पुराण में, जो भी शास्त्रों में हमारे प्रमाण आए, वो सिर्फ हमारे कागज है, ये सिर्फ हमारे पत्र है, उसमें पूर्ण रूप से ज्ञान नहीं आया। एक दिन मैंने विस्तार से बता दिया। यहाँ बताया कि भागवत का जो गुज मायना है, जो गुज रहस्य है, ये संसार के सभी जीव जो एकत्रित होके खोलने के लिए चाहेगा या बैठेंगे तो वो खोल नहीं पाएगा, उसका मायना तेरे पास है। देखो, जो भागवत से दर्शन हुआ होता तो ये लालदासी ने लिखा, मैंने लिखा, तो ऐसा थोड़ी धामधनी लिखते कि तेरे से खुलेगा, तो, तो ये नहीं बोलेंगे कि हे श्यामा जी तूने चौदह साल भागवत सुन लिया तो तेरे से तो मायना पहले ही खुल गया। और यह भी नहीं, और भी आगे बोले, बोलते होगे कि हे श्यामा जी ये मायना तो सुखदेव मुनि ने भी खोल दिया होगा, लिखने वाले इससे पहले व्यास मुनि ने भी खोल दिए होंगे, इससे पहले सुखदेव, आगे सुखदेव और उससे आगे कांजी भट्ट और आगे जाके अर्जी व्यास। किसी के पास जवाब नहीं है। बड़े बड़े अगुए बैठे बैठकर गद्दीपति बनकर बैठे, आचार्य बनकर बैठे, लेकिन किसी के पास ये मायना खोलने का कोई किसी के पास सुंदर सा जी जवाब नहीं है। क्योंकि क्यों जवाब नहीं है, मैंने एक दिन बताया था कि एते लोक में हुई हुती बुद्ध सुपन जागृत बुद्धि कौन लेकर आया? श्यामा जी आई ने सुंदर सा जी। और मैं थोड़ी देर पहले बोला कि चाबी और कल ये भी कोई किसी को पता नहीं था, इसलिए मैं पहले पहले थोड़ी बात रखती जाती हूँ, क्योंकि जब प्रसंग आएगा ने तो आपको समझ में आ जाएगा। तो ये भागवत और गीता का मायना कौन खोलेंगे? श्यामा जी खोलेगी सुंदर शाह जी, उसके अंदर धाम धनी खोलेंगे। क्यों खोलेंगे? धाम धनी स्वयं अंदर बैठ गए। तो हम गीता और भागवत का मायना आगे हम एक दो श्लोकों में देखेंगे सुंदर शाह जी। इससे पहले मैं ये बताऊं कि सब लोग बोलते हैं कि भागवत से दर्शन हुआ, भागवत से नहीं। भागवत से हुआ होता तो पहले सुखदेव मुनि को होना चाहिए और उसके बाद उससे पहले व्यास मुनि को होना चाहिए, उसके बाद सुखदेव, उसके बाद कांजी भट्ट को होना चाहिए और उसके बाद जो श्रीमंत चौधरी और कई वैष्णव सुन रहे थे बहुत टाइम से, देवचंद्र जी तो पीछे से गए, तो वो लोगों को होना चाहिए, लेकिन वो किसी को नहीं हुआ सुंदर शाह जी। और किसको हुआ? श्री देव चंद्र जी को हुआ। तो सुंदर शाह जी भागवत से दर्शन नहीं हुआ है, लेकिन श्यामा जी ने शास्त्रों जान जानकर जो धर्मशास्त्रों की जानकारी लेके लेके कहाँ तक पहुंची, भागवत के दसवें स्कंद में जो सार तत्व अंशभूत तत्व रखे थे उसकी भी जानकारी ले ली और कसनी की हद आ गई। और धामधनी ने विचार किया कि भाई इस संसार का जो ज्ञान था, मैंने एक दिन बताया था कि चार Veda, छह शास्त्र, एक सौ आठ पु-, अ, उपनिषद और अठारह पुराण, जो उठ-, उसमें अठारहवां पुराण भागवत, ये तमाम का जो सब सार है वो भागवत के दसवें स्कंद में आ गया। उसके आगे का ज्ञान किसी के पास कोई शास्त्रों में नहीं आया है। तो हे श्यामा जी, उसको भी आप देख लो, उसके आगे तो इस संसार में कोई ज्ञान नहीं है। तो इसलिए सुंदर सा जी राज जी ने श्यामा जी को भागवत की एक एक नस में, कल हमने देखा ने, कल हमने देखा एक एक स्कंद, एक एक अध्याय, एक एक श्लोक और एक एक उसके शब्दों में गए, नस नस में, पत्ते की नस नस में गए, क्योंकि श्यामा जी को पहचान करवाई कि श्यामा जी देख लो, संसार का ज्ञान यहाँ अटक गया और उसके आगे ये वाणी आएगी। और श्यामा जी की खोज वहां पूर्ण हुई। तो सुंदर सा जी उसके आगे राज जी ने यह बताया कि श्यामा जी और आगे अभी भागवत सुनने के लिए आपको जाने की जरूरत तो नहीं है, क्योंकि भागवत खोलने वाले मैं ही तो स्वयं बैठ गया। बोलिए श्री Prannath, कौन बैठ गए? भागवत खोलने वाले मैं ही तो स्वयं आपके अंदर बैठ गया, तो आपको आगे जाने की जरूरत नहीं है। तो उसके अंदर सुंदर सा जी गुज मायना खुलने लगा। और क्या खुला कि भागवत के अंदर मैंने आज दो तीन बार, तीन चार बार, बार बार उसका प्रमाण दिया है कि भागवत के दसवें स्कंद में अखंड ब्रजरास की जो बात की गई है, तो जो ब्रज की लीला है वो ब्र-, रात और दिन की है, और रास की लीला सिर्फ एक रात्रि की है, महारास रात्रि नित्य वृंदावन में हुई। तो वो प्रमाण सुखदेव मुनि ने भागवत में तो दिया, लेकिन कोई खोल नहीं पाए, क्योंकि उसको पता ही नहीं लगा कि रास रात्रि अखंड हुई तो यहाँ नहीं, इस ब्रह्मांड से परे हुई है, और महाप्रलय में इस ब्रह्मांड का तो लय हो जाएगा। और कल्पवृक्ष की भी मैंने बात ली थी, वो बात आगे जाके गांगजी भाई को जब बताएंगे तो गांगजी भाई को आश्चर्य लगेगा। सुंदर साथ जी उस बात से श्यामा जी के अंदर और गुज मायने खुले। क्या खुले सुंदर साथ जी? उसको आगे का कई जन्म जानने को मिला कि मैं अगले जन्म में देवापि और थी, मैं शांतनु के भाई थे, और तीन सृष्टि भी संसार में, जीव ईश्वरी और ब्रह्म, तीन ब्रह्मांड है, ब्रज रास और जागणी। और आगे बताया कि जीवंश और परमहंस, ऐसे कई रहस्य आगे खुलने लगे। और लोक की भी बात की कि पृथ्वीलोक, मृत्युलोक, वैकुंठ, स्वर्ग और वैकुंठ और हद ब्रह्मांड से कोई परे गए नहीं है, उससे परे बेहद है, बेहद से परे दिव्य परम धाम है। वो गुज मायना अभी तक खुला नहीं था सुंदर साथ जी। तो उसके बाद उसको ऐसा लगा कि यह बात मैं किनसो कहूँ, किनसो कहूँ। तब उसको एक थोड़े दिन के बाद देवचंद्र जी दर्शन के बाद सुंदर साजी भागवत सुनने के लिए दूसरे दिन गए नहीं। जो उससे उसको दर्शन हुआ होता, भागवत से सुनने के बाद जो हुआ होता, तो दूसरे दिन आगे जानने के लिए जाते ना कि और आगे जानो, और आगे जानो, क्योंकि दर्शन हुआ तो हमारे अंदर, मान लो आज हमने यहाँ आज कितने दिनों से सुन रहे हैं, तो रोज रोज आपको आगे और सुनने को मिलता है ना, रोज रोज और गहराई वाली बात। तो आप कल आएंगे या नहीं आएंगे? आएंगे ना, बंद तो नहीं हो जाएंगे ना। तो देवचंद्र जी को भागवत से दर्शन होता तो कल जाते या नहीं जाते? दूसरी मैं और बात रखूं तो वो तो आते, लेकिन उसके बाद और जो गांगजी भाई के घर एकत्रित हो गए और उसके साथ गांगजी भाई भी रोज आते थे ना, तभी जाते थे। तो गांगजी भाई को भी अभी अपने साथ जोड़ेंगे, भागवत के साथ नहीं जोड़ेंगे ना सुंदर साथ जी। और उसके बाद हम आगे जाएंगे तो घर परिवार को नहीं मो-, भेजेंगे कि जाओ भागवत सुनने के लिए। जब तक वाणी नहीं उतरेगी, मैं बहुत गहरी बात करी, वाणी नहीं उतरेगी तब तक क्या बोलेंगे? जाओ भागवत, सब घर परिवार को भी बोलेंगे भागवत सुनने के लिए जाओ, क्योंकि हमारे पास कोई धर्म ग्रंथ अभी आया नहीं है। क्योंकि उसको पता लग गया कि दर्शन देने वाले स्वरूप तो दिव्य परम धाम से परम धाम के श्रृंगार में आया था, तो उसके आगे वो गए नहीं। उसके अंदर ये तड़प जगी के बात मैं किन से कहूँ, किन से कहूँ। तो थोड़े दिन के बाद गांगजी भाई रास्ते में मिले। गांगजी भाई जब मिले तो गांगजी भाई को बात बताने लगे। क्या बात बताने लगे? क्या बात बताई? दर्शन वाली। दर्शन वाली पीछे से बताएंगे, पहले और बात बताएंगे। गांगजी भाई को जैसे जैसे अंदर सुगंधी योग्यता बनती जाएगी ना, ऐसे ऐसे अंदर सुगंधी देते जाएंगे। पहले दिन थोड़ा कम प्रहार करेंगे, दूसरे दिन और प्रहार करेंगे। सीधे प्रहार करेंगे तो कोई सुनने के लिए आएंगे नहीं। तो ऐसे जैसे सक्षमता बनती जाएगी, जैसे अंदर की योग्यता बनती जाएगी, तो पहले दिन सुंदर साथ जी उसको व्रज और रास की बातों बताने लगे। क्या? ब्रज और रास की। तो गांगजी भाई के अंदर प्रश्न उठा कि मैं और तुम, देखना, मैं और तुम रोज ही एक साथ कांजी भाई के यहाँ, कांजी भट्ट के यहाँ रोज चर्चा सुनने के लिए जाते थे, तो ये नई नई बात आप कहाँ से लाते हो? ये तो हमने अभी तक कभी सुनी भी नहीं है। किसने बोला? हमने तो अभी तक ये बात, हाँ, भागवत सामने सुनने के लिए तो वो भी जाते थे। तो गांगजी भाई ने बोला कि मैं भी रोज जाता हूँ, लेकिन ऐसी बातों तो हमने सुनी भी नहीं है। यहाँ तो रोज रोज नई नई ग्यारह दिन से बातें चलती रहती है। कोई दिन भागवत की बातें, कोई दिन गीता की बातें, कोई दिन और शास्त्रों की बातें, ऐसे यहाँ नई नई बातें रोज चलती रहती है। हम तो दोनों साथ में जाते हैं, लेकिन हमने अभी तक सुनी नहीं है। तो फिर गांगजी भाई को बताने लगे अखंड ब्रजरास दिन और रात्रि की बात की, तो गांगजी भाई के अंदर और जानने की जिज्ञासा अंदर पैदा हुई। तो और अगले दिन और बात आगे की अक्षर की और आगे परम धाम की बात बताने लगे। सुंदर साथ जी जैन जैसे पात्र बनते गए। फिर गांगजी भाई ने क्या किया, बीच में खड़े बात सुनते सुनते कितने घंटे पता ही नहीं लगा। एक पनिहारी धामधनी ने यहाँ बताया, एक पनिहारी एक बार पानी भर के गई, दोबारा भर के गई, तीसरी बार भर के गई, तो उसको अंदर रहना, वो रह नहीं पाई और उसने बोल दिया, अरे तुम बैठे बैठे क्यों बातें नहीं करते हो, तुम्हारा पैर नहीं थक गया? पनिहारी ने क्या बोला, सुंदर सा जी वो जाहिरी बात नहीं कह रही हूं मैं, धाम धनी की बातों में, अक्षरातीत की बातों में इतना इतना रस भरा हुआ है, इतना सुख भरा हुआ है कि हम इतनी गहराई वाली या प्रेम वाली या आनंद वाली जो रस वाली बातें हम सुनते जाएंगे ना। कल भी मेरी दीदी एक बोलती थी, हमारे बाजू पास में रहती हो, कि दीदी हमने तो अभी तक ऐसी बातें भी सुनी नहीं है, ये बात आप कहाँ से लाते हो, बहुत गहरी है, ऐसी बात तो तुमने मीडिया पर भी कभी या शास्त्रों में भी सुनी नहीं है। सुंदर साथ जी, ये दीदी आज आई भी है, देखो हंस रही है। तो मैंने बोला कि बात तो अवलौकिक और अगाध है और कभी भी अकत कथा नौतन कहे सुंदर साथ जी। तो आगे हम बढ़े, <clears throat> वो पनिहारी तीन बार आई गई, तो बात प्रेम रस वाली है, क्योंकि ये बात अनंत है ना, ये कभी भी पूरी होने वाली नहीं है। तो उस बात से सुंदर साथ इतनी शिक्षा लेनी है कि आज हम जो जो हम कार्यक्रम करते हैं बड़े बड़े या बड़े बड़े जहाँ जहाँ भंडारे होते रहते हैं, तो आज उसमें भी आज सुंदर साथ जी हम राज्य की बात खोलकर या गहराई वाली सागर श्रृंगार या परिक्रमा या खिलवत की बात करते तो उसकी एक चौपाई में, ध्यान से सुनना, उसकी एक चौपाई में इतना रस भरा हुआ है, इतना आनंद भरा हुआ है कि हमारे शरीर को नृत्य गान करना, मिस नृत्य करना या कोई और नाटक करना या सांस्कृतिक कार्यक्रम रखना ये जरूर भी नहीं पड़ती। आज गांगजी भाई और देवचंद्र जी के माध्यम से धामधनी ने हमको यह शिक्षा दी कि देखो अभी तो सुगंधी भर रहे ब्रज और रास की, और धाम की थोड़ी थोड़ी बात अभी वाणी तो उतरी नहीं है। तो आज हम जागणी ब्रह्मांड में आए 400 साल हो गए और आज हम बड़े बड़े कार्यक्रम में कितने भंडारे में खर्च कर देते, और सांस्कृतिक कार्यक्रम या नाच कूद में या शरीर को थनगनाट करना या नचाना, उसमें क्या रखा है। धामधनी ने सागर श्रृंगार की मार्फती बातें इतनी रख दी, तो वही रस में हम डूबे, वही ध्यान में हम डूबे, वही हम सुख ले। सुंदर साथ जी, उससे यह शिक्षा लेनी है, ये कोई जाहिरी बात नहीं है। देखो पनियारी से रह नहीं गया, क्योंकि यह बताया कि धामधनी की बातों में इतना सुख है कि घंटों के घंटे बीत जाते ने तो भी पता हमको सुधी हमारी शरीर की रहती नहीं है। सुंदर साथ जी, फिर गांगजी भाई ने क्या पहचान की? सुंदर साथ जी क्या पहचान की गांगजी भाई ने? धाम के धनी के स्वरूप की। तो आज हम इतने सालों से तारतम ले लिया, मैं गांगजी भाई की बात कभी भी नहीं करूंगी, देवचंद्र जी की बात नहीं चल रही है, एक एक बात हमारे पर लो, क्योंकि नहीं तो ये जीव इतना कठोर हो गया है कि कभी भी झुकने वाला नहीं है, ये गिरने वाला नहीं, क्योंकि उसको आनंद आ रहा नहीं है, इस संसार में मजा आ रहा है। इसलिए मैं दुखदायक बात ले रही हूँ सुंदर साथ जी, मेरे जीव, मेरे सुंदर साथ को चोट लगे ऐसी बात मैं क्यों लूँ? मेरे को दर्द है कि बहुत सुंदर साथ जी 400 साल से खेल को देख रहे, बस बहुत हो गया, खेल को खत्म करो। सुंदर साथ जी, आज हमने चा-, 40 या 50 साल से तारतम दीक्षा ले ली, घर में स्वरूप साहिब भी आ गए, इतने टाइम से सेवा पूजा भी कर रहे, हमने धामधनी की कितने स्तर की पहचान की? देखो अभी तो गांगजी भाई ने रास्ते में चर्चा सुनी, फिर थोड़े दिन सुनते रहिए, बताया वाणी में कि थोड़े दिन ऐसा लगातार कई कई बार रास्ते में मिल जाते थे तो फिर चर्चा सुन लेते थे, रोज ही खड़े रहकर चर्चा करते रहते थे। लेकिन इतनी देर तक चर्चा सुनी, इतने दिन तक चर्चा सुनी, तो आज धाम के धनी की पहचान कर ली। हमारे घर में हम रोज धाम धनी के स्वरूप में हम राज्य को तो पधरा दिया और उसको राज्य के स्वरूप में मान भी रहे, लेकिन अंदर की पहचान किस स्तर पर पहुंची ये आप अपने को तोलो, अपने को तोलना करो कि मैं वास्तव में धामधनी के स्तर पर पहचान कर ली है क्या। मैं जितनी प्राथमिकता राज्य को दे रही हूँ, इतनी प्राथमिकता संसार को दे रही हूँ, तो आप तोलो ने मैं राज्य की कितने स्तर पर पहचान की है। तो यहाँ धामधनी ने प्रकाश गुजराती में प्रमाण दिए सुंदर शाह जी के, कर विचार पूछे वचन, कर विचार पूछे वच-, पूछे वचन, निके अर्थ जो लिए ही न, जब समझाई पार की बान, तब धनी की भई पहचान। किसका प्रसंग है? गांगजी भाई का। फिर बताया के अपने घरों लिए बुलाए, स्नेह सो सेवा करी अति घनी, पहचान के अपना धाम धनी। किस स्तर में? धाम धनी ने वाणी में लिख लिया प्रकाश में कि कर विचार पूछे वचन, निके अर्थ लिए जो इन, जब समझाई पार की बान, पार की बान परम हद से परे बेहद और बेहद से परे परम धाम की जब बात बताई तो देवचंद्र जी के अंदर कोई सामान्य स्वरूप नहीं बैठे थे, अक्षरातीत के आवेश स्वरूप में उसने पहचान कर ली। तो सुंदर साथ जी आज हम किस रूप में कर रहे हैं ये हम अपने को तोले, पर हम कितने कुर्बान हो रहे हैं और हम अपने घर में कितनी सेवा कर रहे हैं, ये धामधनी ने उस प्रसंग से बताया। और गांगजी भाई के घर में एक नींव भी डाल दी, तारतम का अवतरण भी हो गया और जागनी की नींव भी यहाँ रख दी सुंदर साथ जी कि वहां से जब जागनी का कार्य शुरू हो जाएगा। और प्रथम सुंदर साथ गांगजी भाई बने। और आगे के प्रकरण में बताया संक्षिप्त परिचय में कि Satguru धनी श्री देवचंद्र जी और Shri Prannath जी और छत्रसाल जी महाराज का एक संक्षिप्त परिचय देके पूरी बीतक के माध्यम से वर्णन किया गया है। और इससे आगे के प्रकरण में अंतर्ध्यान और बलिदान की लीला बताई है। और इसके आगे प्रकरण में मोमिनों की कुर्बानी कैसी होनी चाहिए, ये तीन छोटे से प्रकरण में यह बताया सुंदर शाह जी कि क्या बताया। ये प्रसंग हमने पहले दिन भी ले लिया था। इस संसार में कितने कितने साल की चौथे दिन की लीला हुई, कब अंतर्ध्यान लीला हुई और पांचवें दिन की कब लीला हुई और अंतर्ध्यान कब हुआ, कब हुआ, तो ये हमने पहले दिन भी लीला ले थी। और सुंदर शाह जी उस प्रकरण में जो मोमिनों ने पहचान की, तो सातवें नंबर के प्रकरण में बताया कि सुंदर शाह जी जो अगले चले सुंदर साथ, महामती कहे मोमिनो देखो सात कदम, इनको देख के जगाओ अपनी आत्म। ये तीनों प्रकरण में बहुत छो-, छोटे से रूप में परिचय दिया। क्या बताया कि जो सुंदर साथ 400 साल पहले चले, उसने चल के जो एक रहनी बताई सुंदर साथ जी, पगले दिखाए हमको कि कैसे कहने पगले आपन चालिए पगला एरे प्रमाण सुंदर साथ जी। तो जो ब्रह्मात्माओं ने धाम धनी के विरह में अपना तन 400 साल पहले बहुत सुंदर साथ ने बंगला जी दरबार में छोड़ दिए थे उस टाइम पे, तो उसका त्याग 400 साल पहले छोड़ने वाले सुंदर साथ का त्याग उसका समर्पण, उसकी कुर्बानी देख के सुंदर सा जी आप भी, हम सब भी उस राह पर चलने का कोशिश करें, प्रयास करें। चलने की कोशिश नहीं, वहां चले हम, हम चले उस प्रसंग से इतनी शिक्षा ले ले। और हमारे जीवन और 400 साल पहले जो ब्रह्मात्माएं चली, उस दोनों ब्रह्मात्माओं के बीच में समीक्षा भी करे तो भी तो हमारे अंदर जीव को ठोकर लगेगी। समझ में आया? और धामधनी ने एक प्रमाण, चौपाई का प्रमाण बताया, सुनत भी छोहा हादी का पीछे साबित राखे अपना पिंड, दिक दिक पड़ोती नकले जो नाही वतनी अखंड। ऐसा धनी का बिछुआ सुनकर भी हमारे तन यहाँ अखंड सुंदर सा जी अभी भी रह रहे हैं, तो हमारे लिए धिक्कार के पात्र है, ये धामधनी ने बताया। तो वास्तविक अभी जागणी ब्रह्मांड में तो यही लेना है सुंदर सा जी वर्तमान काल में कि वो सुंदर साथ ने, वो सुंदर साथ श्री जी को देखते देखते बंगला जी दरबार में ऐसे 10 सुंदर साथ तो सीधे ही शंकर हजूरी, लालमन, नारायण दास, जसिया भाई, धनजी भाई, गोदावरी बेन, कृष्णी बाई, अम्बो बाई, राम बाई, रतन बाई, ऐसे कई सुंदर साथ हैं तभी तन छोड़े। तो हम वो सुंदर साथ तो देखते देखते तन छूट गए। तो आज 400 साल के बाद सुंदर साथ जी वाणी उतरने के बाद वो मोमिनों की अंतर ध्यान लीला, उसकी कुर्बानी देखकर हम झूठे मोह विकार में जो आज अभी फंसे हैं, तो हम यहाँ संसार की मान प्रतिष्ठा या मोह जो फंसे हुए जो संसार में है वो भी हम आज नहीं छोड़ रहे हैं, तो तन कैसे छोड़ेंगे? समझ गए? ये बिछुआ तो हमारे लिए भी है ना धामधनी का। तो हम परम धाम से आए हैं, तो हो ब्रह्मात्माओं की रहनी, हो ब्रह्मात्मा की चाल देख के हम भी उस राह पर चलने की कोशिश कीजिए। ये तीनों प्रकरण का यही भाव है, मैंने जो छोटे रूप में रखा और पहले दिन भी हमने विस्तार से ये बात रख ली थी। और आगे हम जाएंगे सुंदर साथ जी, तो देवचंद्र जी महाराज के कबीले में लौकिक कबीला और अलौकिक कबीला आएगा 10वें नंबर के प्रकरण में, तो ये हम आगे देखें। लेकिन देवचंद्र जी को जो तीसरा दर्शन हो गया श्यामा जी को, तो उसके बाद वो Nijanand स्वामी कहलाए। सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी Nijanand स्वामी कहलाए। मैं एक एक शब्द जहां आएगा मैं स्पष्टीकरण करती जाऊंगी, क्योंकि पहले देवचंद्र जी कहे जाते थे, अभी सतगुरु धनी श्री, क्योंकि अंदर धनी विराजमान हो गए ने, तो Nijanand स्वामी कहलाए, निजानंदाचार्य सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी कहलाए। और आगे हम जाए तो उसका लौकिक कबीला और अलौकिक कबीला कैसे कहा गया, तो पहले लौकिक में थे, मान लो अपने घर में जो भी थे, बिहारी जी, जमुना बाई, उसकी पत्नी कृष्णाबाई और बिहारी जी की पत्नी, और सुंदर साथ जी और उसकी पत्नी देवचंद्र जी का लीलबाई। तो ऐसे जो लौकिक कबीले थे, तो यहाँ यह बता रहे कि देवचंद्र जी के टाइम में नहीं जगे तो पांचवें दिन में जगेंगे, कोई सुंदर साथ मिहिराज श्री जी के टाइम में जगेंगे। तो ऐसे लौकिक और अलौकिक, तो पहले देवचंद्र जी वाले लौकिक कबीले, फिर गांगजी भाई के घर में कौन कौन आए कबीले में, तारतम ज्ञान ग्रहण कर कर Nijanand संप्रदाय में शामिल हुए, ऐसी ब्रह्मात्माओं का नाम भी दिया गया। सुंदर साथ जी इसमें कौन कौन से है? तो गांगजी भाई ने पहले धरे कदम बताया ने, गांगजी भाई जिसके अंदर धनबाई की वासना थी और उसकी पत्नी भानबाई भले चली नहीं लेकिन घर में तो है ना लौकिक कबीले में, और उसके पुत्र मानजी और श्याम जी, मैं कबीले का सिर्फ नाम ले लूंगी, और उसकी पत्नी जो है अजबाई, श्याम जी की जो बिहाई थी, और, और उसकी माता जी गंगाबाई भी है। तो ऐसे लौकिक कबीले और उसके पुत्र मानजी भी, पुत्र के पुत्र मानजी भी है जो सुखबाई की वासना थी। और आगे आगे ऐसे कई कबीले आते जाएंगे, कोई देवचंद्र जी के समय में जगे और कोई आगे श्री जी के समय में पांचवें दिन में जगेंगे। तो किसी किसी ने तारतम लिया और Nijanand संप्रदाय में शामिल हुए, ऐसी आत्मा एकत्रित होने लगी। फिर यहाँ बताया कि देवचंद्र जी के समय में जो दाखिल हुए वो सुंदर साथ कौन कौन से है। तो तभी उस टाइम पे ऐसी जोश में चर्चा होती थी और सुंदर साथ जैसे आप बैठे हो ऐसे सुंदर साथ की पूरी सभा ऐसे एकत्रित होती थी और उसके अंदर Satguru Nijanand स्वामी चर्चा करते थे। तो सब सुंदर साथ ऐसे आनंद में भाव विभोर होकर उमंग समाते नहीं थे। और गांगजी भाई के घर पे चर्चा शुरू हो गई ना, चाक गांगजी भाई के मंदिर है चाकला मंदिर में, आज का घर चाकला मंदिर से नाम से जाना जाता है। तो वहां इतनी सुंदर साथ की भीड़ होने लगी और गांगजी भाई को ऐसा लगा कि मैं ये सुंदर साथ को कैसी सेवा करूं और नए नए प्रकार की वानगी मीवा मिठाई खिलाऊं और मेरे सुंदर साथ ऐसे प्रभावित होकर ऐसे खुश होंगे, आनंदित होंगे। तो गांगजी भाई के अंदर नए नए विचार रोज उठते हैं और रोज सेवा करने का नए नए भाव उठते हैं। और देवचंद्र जी ने भी, Satguru ने भी चर्चा प्रारंभ कर दी। तो Satguru जब चर्चा करते हैं सुंदर शाह जी, तो जो कोई Nijanand संप्रदाय में दिन में नए नए लोग, नए नए सुंदर साथ शामिल होते थे, तो Satguru को भी अंदर से इतना आनंद आता था, इतना सुख होता था कि उसको लगता था कि वो साथ तो माया से, धाम से माया में खेल देखने के लिए आए हैं, वो बेचारे को पता नहीं है, वो माया में आके भूल गए हैं, बेचारे यहाँ आकर फंस गए। तो चलो मैं उसको धाम की बातें बताऊं, व्रज की बातें बताऊं और साथ की भी बातें बताऊं, और धाम की बातें करते करते उसके दिलों में और सुख प्रेम रूपी भर दूं। तो देवचंद्र जी के अंदर रोज रोज नए नए सुख उठते थे। और क्या बातें होती थी यहाँ ब्रज और रास की, तो हमने पांच दिन तक ब्रज और रास की बहुत माधुर्य, बहुत मनोरम लीला देख ली। आज हमारे पास ये समय नहीं है सुंदर साथ जी, और आगे भी लीला होती थी। एक चौपाई को मैं लीला में बता दूं, आप समझ लेना कि भाव काट दिखावी चर्चा को जो रूप, भाव काट दिखावी। सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी जब चर्चा करते थे सुंदर साथ जी, तो भाव में कैसे, मान लो कि व्रज का वर्णन करते थे या रास का वर्णन करते थे, तो जैसे जिस भाव में पहुंचते थे तो मुखारविंद का भाव भी, मान लियो हास्य की लीला का वर्णन करते थे तो मुखारविंद पर हंसी आ जाती थी। जब करुण रस का वर्णन करते थे तो मुखारविंद पर दुख की जैसी लीला अंदर वर्णन करते थे तो मुखारविंद पर दुख का भाव प्रकट हो जाता था। और मान लो कि शोक अंदर या विरह की जो बात करते थे तो मुखारविंद पर ऐसा ही भाव प्रकट हो जाता था। और जैसे ही वर्णन करते थे तो गांगजी भाई के घर पे क्या वर्णन होता था सुंदर साथ जी, बहुत सुंदर साथ एकत्रित होने लगे। आगे अभी मिहिराज के कुटुंब कबीले भी हम देखेंगे सुंदर साथ जी, वो मिहिराज के कुटुंब कबीले का आगे वर्णन करेंगे। पहले गांगजी भाई के घर में जो चर्चा प्रारंभिक अवस्था कैसे शुरू हुई, तो उस चर्चा में मान लो कि हम ब्रज की एक लीला का देखें तो यहाँ ब्रज की लीला में बैठे हैं तो गांगजी भाई के घर में सदगुरु वर्णन कर रहे हैं कि सुंदर साथ जी परम धाम में नहीं लेकिन केवल ब्रह्म में, ब्रज की बात कर रहे हैं ना, तो कहाँ लीला होगी? अखंड ब्रज कहाँ अखंड हुआ है? सबली के कारण में और महाकारण में रासलीला अखंड हुई है। तो यहाँ गांगजी भाई के घर में सुंदर साथ बैठे हैं और यहाँ भाव का दिखा हुई चर्चा को जो रूप, तो यहाँ जैसे भाव कैसे जैसे अंगुली से निर्देशन करते जा रहे हैं और बोलते जाके सुंदर साथ जी अखंड ब्रज में योग माया ब्रह्मांड में आप पहुंच जाओ, वहां खलखलाती हुई जमुना जी को देखो। तो सुंदर साथ खलखलाती हुई जमुना जी को देखते हैं। फिर यहाँ सदगुरु वर्णन करते हैं कि सुंदर साथ जी तुमने अपने वस्त्र बाघे वो किनारे पर तट पर उतार दिए और जिलन के वस्त्र पहने और जल में आप संचरे और जल में जाके जल क्रीड़ा कीजिए। फिर सुंदर साथ जी जल क्रीड़ा और जल जीर्णा भी कर रहे हैं। फिर सुंदर साथ को बोला Satguru ने कि सुंदर साथ जी जल क्रीड़ा करते करते जल जीर्णा करने के बाद हम बाहर तट पर आए और हम चार सखिया राज जी को श्रृंगार कराएंगे, चार सखिया श्यामा जी को श्रृंगार करेंगे। तो ऐसी लीला का जब वर्णन करते थे गांगजी भाई के घर पे, तो ऐसी खलखलाती जमुना जी प्रकट हो जाती थी। सुंदर साथ जमुना जी का प्रकट दर्शन कहाँ करते थे? जामनगर चाकला मंदिर में। और कई बार चर्चा में ऐसे बोलते थे कि सुंदर साथ जी आप गोकुल में ब्रज में चले जाओ, अखंड ब्रज में वहां जो योगमाया ब्रह्मांड में लीला हो रही है वहां चले जाओ। और हम गोप बाल के अंदर बैठकर कौन लीला कर रहे हैं? अक्षरातीत का आवेश। वो बोल रहे हैं मैं श्री कृष्ण रूप में जब ब्रज में लीला कर रहा था उस स्वरूप के रूप में आप चले जाओ। और वहां हम गोप मित्र मंडल सखिया के घर में जाके मटकी चुराते थे और मटकी चुरा के गोप मंडल, कैसे मित्र मंडल, ऐसे एक पर एक चढ़कर एक पर एक चढ़कर कैसी लीला होती थी मटके की फोड़ने की। तो मटकी फोड़ो और उसमें से जो मक्खन है ऐसे दही रखे सखिया ने, दूध रखे नीचे गिरते थे और हम सब सखिया, हम मित्र मंडल गोप बाल के जो थे श्रीदामा जो भी थे, हम ऐसे गोप मित्र मंडल खाते थे। और कई बार मटकी चुरा कर बाहर भी ले लेके जाते थे और मक्खन की चुरा, ऐसे हृदय रूपी मक्खन चुराते थे। तो ऐसी मक्खन की छींटे दीवार पर दिखती थी। ऐसे कोई कोई दिन सोने की कंसुड़ी भी लाते थे, कोई दिन तंबोल बीड़ी भी लाते थे। तो ऐसे भाव का दिखा हुई वर्णन तो चाकला मंदिर में हो रहा है और साथ कहाँ पहुंच रहा है? अखंड ब्रज में पहुंच रहा है। और वहां तंबोल भी खाते और यहाँ सुंदर साथ के अधूर लाल भी हो जाते। बोलो श्री बीड़ी लेते थे तो अधूर कहाँ लाल होते थे? चाकला मंदिर में गांगजी भाई के घर पे। यहाँ बीड़ी चबाने लगते थे सुंदर साथ जी, बीड़ू पान का बीड़ा चबाते थे तो यहाँ अधूर भी लाल हो जाते थे, जी या भी, क्योंकि लीला वहां हो रही पर सुंदर साथ रस कहाँ ले रहा है? यहाँ भाव कार्ड दिखा हुई। तो ऐसी आड़ी का लीला। और हीरबाई खेता भाई का धर्म पत्नी, अभी कल प्रसंग आज तो लेना है, जो ले पाएंगे तो थोड़ा ले लेंगे। तो गांगजी भाई का जो धर्म पत्नी है सुंदर साथ जी, वो भानबाई है और खेताबाई का धर्मपत्नी हीरबाई बहुत सालों से और बस्तान गए ने। तो वो पत्नी यहाँ किसके साथ रहती थी? गांगजी भाई के घर में। तो वो तीन बार जो रसोई बनाती थी और तीन बार श्री कृष्ण के रूप में अक्षरातीत का आवेश जो लीला करता था, और रोज ही ऐसी आड़ी का लीलाएं चलती रहती थी। सुंदर साथ जी रोज ही ऐसी आड़ी का लीलाएं चलती रहती थी, क्योंकि आड़ी का लीला सम्मोहन की लीला इसलिए करनी पड़ती थी सुंदर साथ जी कि तभी वाणी नहीं उतरती तो सुंदर साथ को पकड़ के अठारह दिन रखना था। बोलो श्री Prannath. क्या करना था? अठारह दिन सुंदर साथ को पकड़ के रखना था, इसलिए ऐसी आड़ी का लीला चलती रहती थी। तो सुंदर साथ जी ऐसी सम्मोहन करने वाली आदि का लीला से जागनी तो हुई, तीन सौ तेरह आत्माएं तो जगी, लेकिन वास्तविक जागनी क्यों नहीं हुई? वाणी नहीं उतरी थी तो वास्तविक जागनी नहीं हुई। सुंदर साथ जी क्योंकि चर्चा करते थे, सुंदर साथ घर में जाते तो फिर माया में डूब जाते, घर में वाणी नहीं थी तो कैसे पढ़े, फिर कैसे ब्रजरास की लीलाओं को पढ़े और कैसे जाने किस लीला में डूबे, तो वो लीला वो नहीं पाई। और आगे भी बताया कि आड़ी का लीला करके सुंदर साथ को सुंदर साथ जी पकड़ के तो रखा, फिर क्या लीला घटित होती है? वहां एक चुगलखोर ने चुगली कर दी ने, किसने? हमारी भी बात चलती रहती तो ऐसे चुगल में कल भी बताया था ने कि हम आसपास का देखते, हमारी ओर देखते नहीं है। तो यहाँ भी एक चुगलखोर ने यहाँ के राजा को, जामनगर के नवानगर के राजा को, जाम राजा को चुगली कर दी, नगर कोतवाल को, कि जाओ गांगजी भाई के घर पे रोजी स्त्री पुरुष ऐसे साथ में बैठकर साढ़े तीन से साढ़े पांच बजे तक रोजी चर्चा सुनते हैं, वहां जाकर आप वास्तविक जांच क्यों नहीं करते हो कि वहां क्यों स्त्री पुरुष प्रेम की चर्चा रोज करते हैं? क्योंकि अभी तक हमने ऐसी बातें कभी सुनी भी नहीं है। किसने बोला ये? किसकी चर्चा है? हमारी चर्चा है कि जाओ वहां स्त्री पुरुष प्रेम की बातें करते रहते हैं और लौकिक अखंड ब्रज रास और परम धाम की बातें करते हैं। लेकिन चुगलखोर ने दो सिपाहियों को भेज दिया कि वास्तविक घटना क्या घट रही उसकी जांच करो और मेरे को आगे बताओ। तो दो सिपाही वहां गए, एक कुएं के फिरते घूमते रहे, वो धरोल पहुंच गया, वहां जाके पनियारी को पूछ रहा है सुबह को, लेकिन दोनों के घर में झगड़ा मच गया। यहाँ धामधनी ये प्रसंग से यह बता रहे सुंदर साथ जी कि चुगलखोर की हालत क्या होती है। तो निंदा चुगली किसी की करनी नहीं चाहिए, क्योंकि वास्तविक पता ही नहीं, हमने किसी की सुनी सुनाई हुई बात सुनते ना, कई बार हमने वास्तविक नेत्रों से देखा भी, यह कोई किसी की बात नहीं है सुंदर साथ जी। इसलिए मैं प्रसंग को ऐसे मैं घटाती नहीं हूँ, शॉर्ट रूप में आपको बता देती हूँ कि किसी की सुनी सुनाई हुई बात नहीं है, ये अपनी बात है। लेकिन दोनों के घर में रात पूरी रात झगड़ा चलता रहा। दुचिताई बोला ना धामधनी ने वाणी में, सुबह को पता लगा, उसने सोचा कि जो चुगलखोर ने हमने को वहां सिपाहियों ने सोचा कि भेज दिया था, वो जो आए तो गर्दन हम काट देंगे। लेकिन सुंदर साथ जी, इसलिए धामधनी ने बोला कि कई बार देखा हुआ, नेत्रों से प्रत्यक्ष देखा हुआ भी गलत होता है। उसका एक प्रमाण भी है कि एक राजा थे सुंदर साथ जी, राजा के दरबार में तो बहुत सुख सुविधाएं संपत्ति होती ने, उसकी दास दासियां रानियां और बहुत साहेबी होती वहां। तो एक दिन राजा शिकार के लिए निकले, तो राजा की रानियां भी है। तो राजा एक दिन घर में रानियों को बोल के गया कि मैं दो तीन के दिन के बाद लौटूंगा। तो सुंदर साथ जी तभी रानी साहिबा ने सोचा कि चलो राजा तो दो तीन दिन के लिए कहकर गया है, तो कोई जल्दी तो नहीं है, उसकी राह भी इंतजार भी नहीं करना है। तो क्या सुना, उसकी तो दास दासियां और भी सेवक सेविकाएं रहते ने। तो तभी रानी ऐसे थोड़ी सारी स्वास्थ्य भी ठीक नहीं हो गए, तो ऐसे ही सो गई कि राजा तो आने वाले नहीं, तो थोड़ा मैं आराम कर लूँ। तो दास दासियां सुंदर साथ जी घर में सेव सेवक सेविकाएं भी थी, और उसने भी सोचा कि चलो ना रानी बा साहिबा भी थके सो गए, तो दास दासियां जो काम कर रहे थे उसने भी सोचा कि चलो हम भी थोड़ा आराम कर, तो रानी साहिबा एक ही है तो मैं भी थक गया हूँ, ऐसे में थोड़ी देर मैं भी आराम कर लूँ, फिर मैं घर का साफ सफाई का काम करूँगा। तो इतनी देर में राजा को काम नहीं था तो उसी दिन आ गए। तो रानी साहिबा के पास कौन सोए हुए थे? दास दासियां सोई हुई थी ना, जो भी वो कोई, मैं थोड़ी रूप में रखूंगी, यह दृष्टांत मेरे को अच्छा नहीं लगता, लेकिन मैं समझा रही हूँ इसलिए कि वास्तविकता को आपको पता लगे। तो जब आए तो उसने देखा, लेकिन दोनों का भाव तो अलग था ने। रानी का भाव ऐसा था भाई राजा नहीं आए तो मैं थोड़ी देर के लिए आराम कर लूँ, वो आया नहीं तो इंतजार करने की कोई जरूरत ही नहीं। और दासी का ऐसा दास, जो दास दास उसको ऐसा भाव था कि भाई आज चलो रा, राजा नहीं है तो हम भी थोड़ा इतना अच्छा बेड है, इतना शयन का कक्ष है, तो हम भी ऐसा तो हमारे घर में मिलता ही नहीं, तो बेचारे थोड़ी देर के लिए सो। इतनी देर में राजा आए तो वो तो देखकर ऐसे क्रोध से भर गए कि अरे मेरी रानी साहिबा उसके पास कोई दास दासियां सो सकती क्या? वो उसमें तो बहुत मर्यादा होती ना राज दरबार में तो, राजकुल में तो। तो देख तो लिया, लेकिन दोनों का विचार तो अलग था ने। उसने भी सोचा कि भाई थकान है तो थोड़ी देर के लिए सो लूं, उसके बाद मैं झाड़ू पोछा करूंगा। और रानी ने भी ये सोचा कि मैं भी, राजा नहीं आने वाला है तो थोड़ी देर के लिए मैं सो जाऊं। लेकिन पास में सोया हुआ देखा तो नेत्रों से देख लिया ने, तो मान लिया अंदर राजा ने। राजा तो क्रोध से भर गए, लेकिन दासी रानी जब उठा, रानी साहिबा, तो रानी साहिबा से पूछा तो उसने भी सच, सत्य ही बताया। दास दासियों को पूछा तो उसने भी सत्य बताया। दोनों अपनी अपनी जगह सच थे। तो नेत्रों से देखा हुआ भी कई बार गलत नहीं होता। तो हम तो किसी की सुनी सुनाई हुई बात सुन के और तीन चार लोगों को बता देते ना, चुगली की बात है, और उसके घर में झगड़ा लग जाता ने। तो यहाँ धाम धनी उस प्रसंग से बता रहे हैं कि सुंदर साथ जी, किसी की सुनी सुनाई बात करनी नहीं चाहिए। कई बार नेत्रों से देखा हुआ भी झूठ होता है, गलत होता है। तो यह प्रसंग धामधनी ने हमको एक प्रबोध देने के लिए सुनाया। और मिहिराज के घर में, मैं ये प्रसंग पूरा कर दूं दो तीन मिनट में, कि मिहिराज के घर में भी कार्तिक मास में अंकुर, तो उस घर में भी सुंदर साथ जी पहचान तो अंकुर मतलब जो गोवर्धन भाई पहले जाएंगे सुंदर साथ जी, तो उसके घर में अंकुर परमधाम की कौन वासना है? उसके अंदर गुणवंती बाई की वासना है ने। और मिहिराज के अंदर इंद्रावती की वासना है, उद्धव के अंदर उत्तम बाई की वासना है, उद्धव ठाकुर के अंदर। तो यहाँ अंकुर की बात इसलिए की कि उसके घर में सत्य के अंकुर रखे गए, कि उसके घर में एक बीज अंकुरित हुआ। जैसे बीज डालते तो अंकुर होता ने, तो उसके घर में अखंड की बात प्रसरने शुरू हुई। कब? तो कि कार्तिक मास में अंकुर रखा गया। कैसे? तो यहाँ मिहिर राज के कुटुंब कबीले बताए कि सबसे प्रथम अजबाई, उसकी बुआ पड़ती थी कौन? मेघबाई, जिसके अंदर हरखबाई की वासना, परमधाम की हरखबाई की वासना थी। तो उसकी बुआ के घर पे जाती तो रोज देखती, और क्या देखती? सुंदर साथ जी अपने घर में जो लीला घटित होती वो वहां जाके वो बात करती। अजबाई कौन थी पहले यह जान लो, इससे आपको समझ में आ जाएगा। अजबाई थी गांगजी बाई के बड़े बड़े लड़के थे, श्याम जी की बहू थी। तो अपनी बुआ कौन पड़ती थी? मिहिराज के जो बड़े भाई है सुंदर साथ जी, जो हरिवंश भाई उसकी पत्नी मेघबाई है, वो उसकी बुआ पड़ती थी, तो वहां जाती थी और अपने घर में जो रोज लीला घटित होती थी ना, जैसे कोई दिन जमुना जी की जल खलखलाता और कोई बार हीरबाई तीन बार रसोई करती थी तो भोजन आरोगने के लिए भी स्वयं राज जी कृष्ण के रूप में आते थे। और कोई दिन मैं हमने बताया ना सोने की कंसुड़ी, कोई दिन मक्खन की छींटे जमुना जी ऐसे खलखला हुआ जमुना जी प्रकट होते थे। तो जो लीला होती थी और तीन बार दर्शन कर देते थे और भोजन आरोगते थे, तो कोई बार खारी मीठी तीखी जो रसोई बनती थी वो भी राज जी बोलते थे कि आज क्यों खारी बनाई, आज क्यों फीकी बनाई, आज क्यों मीठी बनाई। तो ये बात अजबाई रोज उसके बुआ के वहां करती थी। तो उसकी बुआ ने घर में बात प्रसर की फैलाई और घर में सीधे नहीं आए गोवर्धन भाई, उसने किसको भेजा? पद्माबेन। पद्माबेन आई, उसके पीछे गोवर्धन भाई आए। गोवर्धन भाई ने बोला कि मेरी आत्म को जगाओ Satguru महाराज। और सुंदर शाह जी उसके बाद उसके घर में अंकुर भी डाला, अंकुर भी आ गया, बात भी प्रसर चुकी। और उसके बाद क्या लीला होती है कि मिहिराज का मिलन होगा, दोनों स्वरूप का मिलन होगा। लौकिक कबीला जो शामिल हुआ Nijanand संप्रदाय में, तारतम्य भी ग्रहण कर लिए। तो ऐसे गोवर्धन भाई और मिहिराज दोनों जब साथ में जाएंगे, लेकिन पहले गोवर्धन भाई गए ना उसके चरणों में, उसने बोला कि मेरी आत्म को Satguru महाराज जगाओ। तो वो चर्चा सुनने के लिए रोज जाते थे, वो लीला को देखते थे, घर में आके बात करते थे। तो मिहिराज को भी पता लग गया कि मेरे को तो आना है। क्यों लग गया कि उसके अंदर इंद्रावती की आत्म बैठी थी, तो वो अंदर के अंदर तड़प जगी। वो भी बोले कि मेरे को तो चर्चा सुनने के लिए आना है। तो वो एक दिन जाने के लिए रो रहा था, लेके नहीं गए। ऐसे चार दिन सुंदर शाह जी बीत जाएंगे और पांचवें दिन लेके जाएंगे। उससे पहले धामधनी ने बीच में एक चौपाई रख दी। क्यों रखी? कि उसके माता पिता की, क्योंकि प्रसंग है ना अलग अलग है, एक एक प्रकरण में प्रसंग अलग अलग बताए कि उसके पिता का नाम क्या था, केशवराय ठाकुर, और माता का नाम धनबाई था। और उसके घर में मिहिराज का प्रगटन, उसके अंदर किसकी आत्म है? इंद्रावती की आत्म है। ये धामधनी ने एक प्रसंग को रख दिया। फिर गोवर्धन भाई का मिलन भी Satguru के साथ हो गया और बताया कि कब जन्म हुआ मिहिराज का, यह बेस्ट में प्रसंग ले लिया, क्योंकि जाएंगे तो उसके बाद में पहले उसका जन्म बताएंगे एक चौपाई में। कब हुआ? गालो गाओ चौपाई के माध्यम से हम जो रने पंचो तेरनी ओ भादरवो इन्होंने कृष्ण पक्षमा भादर
ભાદરવો મહિનો રે કૃષ્ણ પક્ષમાં ચતુર્દશ ને જોગ તો રવિવાર જો ચતુર્દશી ને જોગ હતો રવિવાર જો પત્રિકા લાવ્યા રે જોશી જનમન.
मा चतुर्दशी ने जोग तो रविवार जो चतुर्दश तो रविवार काला वारे जोशी जन। सुंदर साथ जी भादरवा मास चतुर्दशी અને रविवार सुबह प्रातः एक पहोर नौ बजे से ऊपर थोड़ा समय गया और धनबाई के गर्भ से कुख से और पिता केशवराय ठाकुर वहाँ मिहिराज का जन्म हुआ, मरु के जीव का जन्म हुआ। इंद्रावती की आत्म बैठ गई और लालदास जी महाराज ने धामधनी के शब्दों में लिखा कि श्री राज प्रगटन, यहाँ श्री राज प्रगटन धामधनी का आवेश अंदर प्रकट हो गया। तो वो भी गोवर्धन भाई के साथ चर्चा सुनने के लिए जाने की इच्छा करता था, पर लेकिन वो लेके नहीं जाता था। सुंदर साथ जी ऐसे ऐसे करते करते उसकी उम्र कितने साल की हुई? बारह साल दो मास और दस दिन की उम्र हो गई। लेकिन कब से वो इच्छा कर रहा था? एक दिन गए, दो दिन गए, तीन, चार और पांचवें दिन गोवर्धन भाई लेकर गए और वो भी रोते रोते गए, वो लेके नहीं गए, बाहर रख दिया। अंदर जाके Satguru को पूछा कि Satguru आज मेरे भाई रोते रोते पीछे आए हैं। तो उसने बोला कि बाहर से अंदर लाओ। तो अंदर लाए। उसने बोला कि छोटी उम्र में देखो ध्रुव को पांच साल की उम्र में चरण प्राप्त हुए थे, तो छोटी उम्र में बालक निर्विकारी आत्मा निर्मल होती, अंतस्करण निर्मल होते हैं, तो छोटी उम्र में जो अंदर जाता वो पक्के घड़े कांठे नहीं चढ़ते, तो आप अंदर लेके आओ। तो क्या किसकी बात है सुंदर साथ जी? हमारी है। ये मीडिया वाले जल्दी करवा रहे, इसलिए मैं आपकी बात नहीं रख रही हूं। किसकी बात है? पचास साल के बाद घर में भी बहुत सोचती कि जाओ चर्चा सुनने के लिए, तो ऐसे ही घर में भी बीच में तो ऐसे ही आ जाते, इससे बीस साल या तीस साल की उम्र में आ जाना चाहिए। तो सुंदर साथ जी या धामधनी ने बताया कि सीजी साहेब से साथ मिलाप हुआ। सीजी साहेब क्यों बताया? धामधनी का भी प्रगटन हुआ और दोनों आत्म सुंदर बाई इंद्रावती का मिलन हुआ। दोनों भाई चर्चा साथ में और बताया कि आई के चरणों लगी तिथि दई निध तत्खिन हृदय मैंने आई जागृत बुद्ध। जैसे ही सुंदर भाई के सामने इंद्रावती ने प्रणाम किया, तभी बताया तुम तो परम धाम की निर्मल आत्म हो और तुम्हारे अंदर परम धाम की इंद्रावती की आत्म बैठी है, तुम्हारे अंदर जागृत बुद्धि भी आ गई। ऐसे दोनों आत्मों का मिलन हो गया। और अगले वाली लीला हम काल कल देखेंगे। बोलिए Shri-Prannath. बारह बरस महीना दोय ता ऊपर भये दस दिन, तब श्री देव चंद्र जी सो मिले, उन्हें पहचाने मोमीना, उन्हें पहचाने मोमीना। बोलिए Shri-Prannath Satguru स्वामी श्री लालदास जी समस्त सुंदर प्रणाम।